हम्म, हम्म, बोल दो ना जरा दिल में जो है छुपा। Is my voice audible? Confirm कर दो फटाफट एक बार। हम्म, बोल दो ना जरा दिल में जो है छुपा, मैं किसी से कहूंगा नहीं, मैं किसी से कहूंगा नहीं। बताइए वॉइस आप सबको क्लियर है यानी? Radhe Radhe everyone, how is everyone doing? Confirm कर देगा फटाफट मुझे। Sorry for the technical glitch कि मुझे दो तीन मिनट लेट हो गया आपको ज्वाइन करने से। एक बार सभी के सभी good evening everybody. Hitesh, Bharadwaj, Chawla, Kanta Chawla, okay okay okay, Tanmay, yes okay Tanmay, Om Rajesh ji, अभी स्टार्ट हो रहा है। हितेश ने बहुत बार मैसेज किया कि भैया कहाँ गए। Hi Darshan, hi Oshi, how are you, कैसा है आपका confidence level? Hi Anjani, hi Darshan again, मैं एकदम बढ़िया, आप कैसे हो मुझे बताइए। शुभम कैसे हो आप सब लोग, कैसे हो आप, कैसे? वृष्टा एंड सो मेनी यार, अक्षय, नितिन, एवरीबॉडी यार, आपके भैया आ गए हैं, शशांक भैया आपके आ गए हैं आपके पास में। हाँ, पांच एक मिनट ऊपर नीचे हो गया है। Hello everyone, hello hello hello. I hope that you are doing fabulously well. I hope my network is awesome and we are ready to rock. Yes, everybody. बिल्कुल बिल्कुल, कल हमारा सेशन भी आने वाला है इंटर को लेके, ठीक है। मैं तो तैयारी करके रखा हूं, मैंने टीम को बोल के रखा है कि मेरे सारे बच्चे तैयार है फॉर CA इंटरमीडिएट, क्योंकि फाउंडेशन तो अपन निकालेंगे ही। Thank you, thank you. I hope that the lectures are helping you. Thank you first of all for all the love and support that you are are pushing towards me. It means a real lot. और ऐसा नहीं कि मैं बस बनाने के लिए बोल रहा हूँ, it really means a lot. Honestly speaking, I'm telling you. ठीक है, बिल्कुल Darshan will get one more अच्छी गुड सॉन्ग अगेन, ठीक है। अच्छा, मैं एक बार खाली आपको बता देता हूँ, my internet just got disconnected. तो हो सकता है कि एक सेकंड के लिए, जस्ट एक सेकंड के लिए हो सकता है कुछ टेक्निकल ग्लिच आया आपका इन बिटवीन, ठीक है। ये मेरी पहली क्लास है और लॉ के आंसर्स लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है वृष्टा को। वृष्टा, अगर आपको लॉ में कोई भी दिक्कत आ रहा है, मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, कंपनीज एक्ट की प्लेलिस्ट मेरी यूट्यूब में है एंड सोगा हम लोग कर रहे हैं इन द Special Classes, ठीक है। आज हम लोग सोगा का यूनिट नंबर 2 के क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। ये हुआ ना मेरा बात। नित्या गुड इवनिंग, क्योंकि आपने मुझे बोला गुड गुड इवनिंग भैया, ठीक है। तुषार ने भी कहा गुड इवनिंग भैया। Radhe Radhe everyone, I hope everybody is fine, doing fine. पहला कुछ रूल्स बता रहा हूं आपको, जो अभी एंटर हुए हैं ना, अगर आपको दिल से अच्छा करना है तो लिख लेंगे नहीं, पहली बात। अच्छा तो निकलते भी नहीं है, बट मैंने रूल बता दिया आपको। Thank you Dipesh, thank you so much. Yes Anjali, आपको मेरे सोगा के क्लासेस जो है Unacademy ऐप में Special Classes में फ्री में मिल रहा है अभी फॉर दिसंबर, ठीक है। कौन से चैप्टर्स हो गए कोमल ने पूछा है। कोमल, हमने कंपनीज एक्ट का सारा का सारा lectures fast track and with revision, one shot and question and answers हमने खत्म कर दिया है, ठीक है। सोगा का हमने यूनिट नंबर 1 खत्म कर दिया है, यूनिट नंबर 2 को भी हमने एक बार खत्म कर दिया है। आज हम लोग क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस करेंगे today at 9 PM। I am looking forward कि आप सब लोग आए, ठीक है। बिफोर I begin, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पंच, पंचली महले, आप इसको जून 24 के लिए भी कंसिडर कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। No problem if it's your first class. We are starting off with a new chapter all together, जिसमें आप सबको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, तो टेंशन नहीं लेने का। मैं बिल्कुल बढ़िया हूं, बस भैया बोल रहे से क्या और अच्छा लगेगा मुझे, दैट्स इट, ठीक है। Before I begin an amazing session for you all, मैं अपने बारे में हल्का सा आपको बताता हूं फॉर एनीबडी जो फर्स्ट टाइम मेरी क्लास करने के लिए आए हैं। I am your दोस्त, your host C S Shashank Saboo. मैं आपको बहुत प्यार से, आप मुझे शशांक भैया भी बुला सकते हो, क्योंकि अगर मैंने आपको अपना भैया बुला लिया है, बोलने के लिए बोल रहा हूँ, that means I really and genuinely care कि आप अपने एग्जाम्स जो अभी दिसंबर में आने वाला है उसमें फाड़ दो एकदम, मतलब पास वास नहीं भैया, पास वास नहीं करना है, फाड़ दो, फाड़ दो, ठीक है। बहुत जनों को टेस्ट टेंशन हो रहा है, बहुत जनों को स्ट्रेस हो रहा है कैसे करेंगे, ठीक है। मैं आपको बोलता हूं go one at a time, ठीक है, go one at a time, मतलब एक एक कदम सोचो खाली कि आज मेरा टास्क मैंने पूरा किया क्या, मतलब आज मैंने बहुत मेहनत किया क्या, have I worked very very hard today, and if the answer is yes, मैं आपको बता रहा हूं, ही is looking, आपको डेफिनेटली आपके हार्ड वर्क पे आपको बेनिफिट मिलेगा। मैं बता रहा हूं आपको, this is what I have personally felt in my life, ठीक है। और मैं यही सेम चीज आप सबको ट्रांसक्रिप्ट करना चाहता हूं कि if you are ready to willing to give your 120% for the next coming days, तो आप ये सवाल मुझसे नहीं पूछोगे कि भैया ca foundation दिसंबर हो पाएगा, अरे होगा क्या, फाड़ के आओगे, फोड़ के आओगे एग्जाम को, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है।
आ, क्या बोला मास्टरमाइंड नोमन ने, मुझे समझ में नहीं आया, बट एक बार वापस टेक्स्ट कर दोगे तो अच्छा लगेगा, लगता है कुछ टाइपो एरर हुआ है। लाइक कर दो यार सभी के सभी, अच्छा लगा तो ही लाइक करना, एकदम जबरदस्ती का मैं नहीं बोलूँगा लाइक करो सब्सक्राइब करो, ना ना ना, अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि I am putting in value, तब लाइक कर देना। और नहीं लग रहा है कि नहीं यार उतना कोई खास नहीं है, ठीक है बस करवा रहा है, तो नहीं करने का, कोई दिक्कत नहीं है, we will work more harder, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। सर एम एस एल आर में क्या करें? एम एस एल आर भैया क्या है M S L R? M S L R या आप बी, आप वो पूछ रहे हो ना, बी सी आर पूछ रहे हो क्या मुझे? Sir like already, thank you so much, ठीक है। यस यस लिसन, पहले मैं शुरू कर देता हूँ। यस I am your Shashank भैया, ठीक है। I was mainly focused on the offline teaching as of now, but thanks to Unacademy that they gave me an opportunity in teaching in Unacademy and meeting you all such beautiful and amazing students. My code that you can use is SABOO10, ठीक है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप सब आए। ऑल्सो आप मेरे को जाके unacademy ऐप में प्लीज फॉलो कर लीजिएगा, बिकॉज वहां पे मैं आपको सोगा करा रहा हूँ, और सोगा जो माना जाता है कि बहुत टफ यूनिट है, बहुत टफ चैप्टर है, हमारे बच्चों से पूछो जिन्होंने किया है। No problem, no problem Rehan, आप फर्स्ट टाइम आए हो, डेफिनेटली आई विल ट्राई कि आप पूरे क्लासेस करके ही जाओ, आप सारे के सारे क्लासेस देख के जाओ, मैं तो यही चाहूंगा अभी, ठीक है। आप प्लीज unacademy ऐप में मुझे जाके फॉलो कीजिएगा, वहां पे मैंने सोगा जैसा चैप्टर, उसके दो यूनिट हमारे खत्म हो चुके हैं, दो यूनिट हमने खत्म कर दिया है, आप उसको जाके बिंदास देखो। आज हमारा क्यू एंड ए है, तो इन केस अगर किसी का भी यूनिट नंबर टू सोगा का हो चुका है तो वो मेरे पास ऐप में आकर मेरे साथ में क्यू एंड ए सॉल्व करेंगे, आज लिखवाएंगे। बिल्कुल ये एक, अ, फास्ट ट्रैक सेशन है रेहान, ठीक है, एक फास्ट ट्रैक सेशन है। I am hoping कि आप दिसंबर 23 एग्जाम्स दे रहे हो। सर आज तक आपका रिकॉर्डेड लेक्चर किया है मगर आज लाइव कर रही हूं आपका। मेगा I am hoping कि आप जो एक्सपेक्टेशन मेरे साथ में क्रिएट करके रखे हो उससे मैं ज्यादा आपको सेटिस्फाई कर सकूं। अब तो आपने मुझे जोश दिला दिया, मैं सच बता रहा हूं आपको, ठीक है। Thanks to Megha that I am now all pumped up कि अब तो यार लाइव एक्सपीरियंस देखो मेरा, मजा आ जाएगा आपको। यस सर, वाईटी में होगा एलएलपी, वाईटी में होगा, बट आपको मेरे को जाके पहले फॉलो करना है। सोगा में भी मेरे साथ चलना है, सोगा में भी मेरे साथ करना है। सर मेरे तो क्लासेस मिस हो चुके हैं, कोई बात नहीं, छोटे छोटे लेक्चर्स है, फास्ट करके देख लो। अगर एक बार भी सोगा किया हुआ है, लास्ट के लेक्चर्स देख लो, काम आ जाएगा आपके। जैसे एग्जांपल यूनिट नंबर वन के लिए you can watch unit number four, unit number six. For, uh, unit number two you can watch the last three four lectures, आपका काम हो जाएगा, ठीक है सर। यस, इंतजार नहीं हो रहा है। तो मेरे को आप जो है पहले unacademy ऐप में फॉलो करोगे, मुझे रात को सारे के सारे के अटेंडेंस चाहिए। नौ बजे मैं क्यू एंड ए लूंगा सोगा का, सभी के सभी के अटेंडेंस मुझे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे मुझे ये बताइए आप। सभी के अटेंडेंस चाहिए, फ्री में करा रहा हूँ यार। अच्छा चलो पैसे भी लेता अगर बाई चांस, अभी तो फ्री में करा रहा हूँ, पैसे भी लोगे तो आपके करियर के ऊपर है क्या यार, नहीं है ना यार, ठीक है।
बिंदास करो, बिंदास। बट मेरा एक ही प्रॉमिस है आपसे, और आपसे मुझे एक प्रॉमिस चाहिए। पहले मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, मैं डेफिनेटली स्टार्ट करने वाला हूँ। कंपनीज एक्ट का रिकॉर्डेड देख लिया है, नहीं देखा है, रिकॉर्डेड लाइव का टाइम नहीं पता था, कोई बात नहीं अंजलि, आपने किया है, that's a very big thing for me and I can see the videos यार, everything is reaching so well, I am happy, ठीक है कि ऐसा हो रहा है। सुनो, मेरा एक प्रॉमिस, मेरे को एक प्रॉमिस चाहिए आपसे, मेरे को एक प्रॉमिस चाहिए, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ प्रॉमिस क्या है। अच्छा, today we will do the Q and A in the Unacademy app for unit number 2। साथ में अपन लोग 75 हार्ड चैलेंज चला रहे हैं, जहां पे हमने कोशिश किया है, हमने प्रयास किया है एक कि हम सब लोग मिलकर अब की बार दिसंबर क्लियर करेंगे, और उसके लिए जितना मेहनत हो सके ना उतना अपन करेंगे। वी हैड सर्टेन रूल्स, ठीक है, which we had to follow, that we will not have any junk food. हम रोज पढ़ेंगे, रोज रिवाइज करेंगे, सोशल मीडिया को बिल्कुल लिमिटेड करेंगे। तो आपसे मुझे एक प्रॉमिस चाहिए, आपसे मुझे एक प्रॉमिस चाहिए कि आप सब लोग, ठीक है, mastermind, you can go and check out my profile, आपको वहां मिल जाएगा, ठीक है। अ, आपसे मुझे एक प्रॉमिस चाहिए, द प्रॉमिस इज कि सर आपको मेरे साथ में इस बार पूरा अपना 110% देना है। December should be the only attempt you do. मेरे को एक प्रॉमिस चाहिए आपसे। जितने भी लोग अभी ऑनलाइन है, लाइव है, सबके सब चैट करेंगे और कमेंट करेंगे। ये करना ही है आपको, नहीं करोगे तो मैं शुरू नहीं करूंगा कि अब की बार कि भैया जो लॉ से डर था वो पूरा करेंगे। टेन, आप 10 मिनट भी अगर लगे ना अपने आप को कि यार डीमोटिवेटेड फील हो रहा है, तो ये वीडियो देख लेना। देखो मौका बार बार नहीं मिलेगा लाइफ में, ठीक है, मौका बार बार नहीं मिलेगा आपको। You will have limited opportunities where you can actually ace. अभी ये डर के माने कि is the number of days sufficient और not, I am guaranteeing you if you are ready to put in your heart and soul, more than enough है, बट आपको मेहनत करना पड़ेगा। You have to work very very hard, ठीक है। तो इस बार प्रॉमिस चाहिए मुझे कि सर रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, 300 के ऊपर आएगा नहीं आएगा, that's not is, that is not in my control, right, but आपके तरफ से 110% एफर्ट चाहिए मेरे को, ठीक है। अक्षय पूरा कराओगा ना, मैं अगर पूरा एलएलपी आज करवा दूंगा तो दिक्कत होगा, मैं पहले अपने स्टाइल से करवाऊंगा and then will go go for a one shot for LLP again, ठीक है। बिल्कुल हो जाएगा यार, क्यों नहीं होगा। मैं सेशन लाया ही क्यों, इतना पॉपुलर डिमांड में एलएलपी आया है कि बहुत बच्चे छोड़ के चले जाते हैं। और पहला बार बता रहा हूं आपको, जितने भी बच्चे नेक्स्ट ग्लिच आएगा किसी को, ग्लिच आया क्या किसी को, किसी को ग्लिच आया क्या?
कंफर्म करो एक बार फटाफट। I just check the network, I have just change the network. एक बार चेक कर दो खाली बस फटाफट। Give me a confirmation. I have change the network. Yes sir, okay, thank you. ठीक है, uh, किसी ने पूछा, किसी ने पूछा कि कितना टाइम लगेगा, चुन्नी लाल ने पूछा। <laughs> नाम तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, चुन्नी लाल। हम समय नहीं देखते हैं पढ़ते वक्त, हम समय नहीं देखते पढ़ते वक्त, हम सिर्फ पढ़ते रहते हैं, जब तक मन होता तब तक पढ़ते रहते हैं। ठीक है, M R T, M T P, R T P पे लिखोगे क्या? बिल्कुल जनाब, मैंने ना ऑलरेडी कंपनीज एक्ट का एमटीपी आरटीपी के क्वेश्चंस जो प्रीवियस के थे वो करवा दिया है, और जो लेटेस्ट होंगे वो भी मैं करवाऊंगा, टेंशन मत करो बिल्कुल भी। और जिसने कंपनीज एक्ट किया उनको पता है। रेहन, मैंने ऑलरेडी कंपनीज एक्ट का राइटिंग सेशन करवा दिया है। सोगा का यूनिट नंबर वन का, यूनिट नंबर टू का, सॉरी, यूनिट नंबर वन का हो चुका है, यूनिट नंबर टू का राइटिंग सेशन आज हम करेंगे। तो before I begin, there is an amazing offer going on for any student जो कि दिसंबर 24 या फिर June 24 CA foundation exams, not you people, of course your friends are getting an amazing offer of 25% off and 3 months का free extension, effectively creating a 40% का डिस्काउंट। ठीक है, एंड uh, इतने कम प्राइसेस में आपको अमेजिंग टीचर्स से कोर्स मिलने वाला है। आप अगर आप या आपके फ्रेंड कोई भी अगर कोर्स लेना चाहते हैं, it will be a great thing if you use my code SABOO10 and you can avail this amazing offer of 25% off and plus 3 month free extension. But ध्यान रखिएगा ये टाइम, ये लिमिटेड टाइम ऑफर है, तो इसको आप बहुत बड़ी तरीके से यूज कीजिएगा। Secondly, the Sankalp 2.0 batch is going on. It will start from the 31st of October. Sankalp 2.0, uh, Sankalp 1.0 था, which is very successful. Sankalp 2.0 is going on. It will start from the 31st of October by the top educators. और आप सब लोग इन बैच को ज्वाइन कर सकते हो, एनीबडी फॉर जून अटेम्प्ट, जो कि मेरा कोड यूज कर सकते हैं SABOO10। ठीक है, the Mahabali regular batch is also going on. वहां भी same process, top educators and use my code SABOO10 to get exclusive offer. बिल्कुल सर, बिल्कुल शुरू कर रहे हैं। And the C double A T, the C aptitude test is also about to go on, जहां पे आपको खूब सारे स्कॉलरशिप्स है। It will be on the November 4th, 7 PM. No negative marking, please try करना अगर कोई भी बच्चा CA करने वाला है तो। सर शुरू कर दो, अब वेट नहीं किया जा रहा है। ठीक है सर, शुरू कर देते हैं बिल्कुल। ठीक है, एक बार सभी लोग, सभी लोग अपने स्टेटस में लगा लो फटाफट कि भैया आ गए। कंपनीज एक्ट का one shot Q and A कर लो तो चलेगा, बिल्कुल चलेगा। रिश्ता अगर आपका पहले का किया हुआ है तो बिल्कुल हो जाएगा आपका। ओके ग्रेट, फोर्थ, फोर्थ नवंबर में आ, हितेश की बर्थडे भी है, वेरी गुड। हितेश की बर्थडे है, हितेश वाले की बर्थडे है, मुझे नहीं पता। सभी लोग अपने स्टेटस में लगा लिया, सबने अपने स्टेटस व्हाट्सएप इंस्टाग्राम में लगा लिया कि भैया आ गए हैं, लगाया या नहीं लगाया? और वीडियो को पहले लाइक कर दो क्योंकि जोरदार सेशन होने वाला है, मैं बता रहा हूं आपको। ठीक है, कर दिया। Can I get a confirmation? Can I get a confirmation? Is everybody ready? Come on, बताइए मुझे, is everybody ready?
Thank you, means a lot. Not the best, trying to work for it. ठीक है, yes sir, we are about to start. मैं होप कर रहा हूं कि सबने अपना स्टेटस लगा लिया है and everybody is ready with the LLP Act. कई लोग ये चैप्टर को छोड़ के जाते हैं, द LLP Act 2008 को हम लोग छोड़ के जाते हैं ये सोचते हुए कि इसका ca foundation में केवल 5 मार्क का वेटेज है, तो क्यों ही करना है इसको। ओके, अगर ये एकदम एग्जाम के एंड की तरफ का बात होता तो मैं बोलता कि हाँ maybe it can be considered, but क्योंकि अभी वक्त है तो we will feel कि 5 mark can also make a lot of difference. Firstly, secondly, ये पूरा का पूरा प्रॉपर तरीके से act has come into CA intermediate, तो इसीलिए ICAI is giving importance to LLP, इसलिए हम भी इसको इंपॉर्टेंस देंगे और इसको बेहतरीन तरीके से खत्म करेंगे। इसको बिल्कुल डरने वाली बात नहीं है, जीरो से लेके एंड तक आपको हीरो बनाऊंगा इस चैप्टर में, ये मेरा वादा है। ठीक है, चैप्टर का नाम क्या है भैया? The limited liability partnership. ठीक है, limited liability पार्टनरशिप। <laughs> बिल्कुल इंटर के कोड में मेरा यूज कर लेना, ज्वाइन ही कर लेना मेरे साथ में, बिल्कुल। ठीक है, आइए एलएलपी में क्या क्या है? इंट्रोडक्शन है, इनकॉर्पोरेशन है, पार्टनरशिप और उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, there are certain financial disclosures जो एलएलपी को करना पड़ता है, वाइंडिंग अप का difference between the different organisation, meaning, advantages, characteristics. Sir ये तो चैप्टर ठीक है, आप बताओ मुझे, पहले मुझे बताइए LLP Act है क्या। सुनो मेरे बात को, देखो एलएलपी जो है ना, एलएलपी सर, बट अपडेट आया है ना एलएलपी में, बिल्कुल आया है, सब कुछ कवर अप करें, टेंशन मत करो। ठीक है, सुनो, सब कवर करेंगे, टेंशन मत करो। ठीक है, थोड़ा बहुत पार्ट्स मैंने इंटेंशनली छोड़ा है इसमें से, because it I know that it is not fundamentally possible कि सब कुछ किया जाए, इसलिए एकदम प्रॉपरली डिजाइन किया गया है आपके लिए, प्रॉपर तरीके से। देखो इस तरीके के चार्ट्स बनाए गए हैं ताकि आपके लिए इजी हो जाए बिल्कुल अच्छे से। ठीक है, आप सुनिएगा मेरे बात को ध्यान से, सुनो, एवरीथिंग इज कवर्ड भरद्वाज, ठीक है, everything is covered, don't worry. सुनो, मेन बात यह है कि एलएलपी जो है ना, बड़ा new age form of concept है। हाँ ठीक है, LLP is a very new age form of concept. Sir क्यों सर? एक तो ये 2008 में आया, ठीक है, और इसके पहले ना था हमारा पार्टनरशिप का फॉर्म, कंपनी का फॉर्म। अब दोनों में ना कुछ ना कुछ झमेला था। जैसे एक सवाल मैं आपको पूछता हूँ, मैं एक सवाल पूछता हूँ आपको, आप सब लोग क्या बनने वाले हो? सीए बनने वाले हो। आप लोग सब लोग क्या बनने वाले हो? सीए बनने वाले हो। I do, आपको पता, आप मुझे बताइए क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, क्या chartered accountants open companies, like can CA firms be companies? आप मुझे बताइए, क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के जो फर्म्स होते हैं क्या वो कंपनीज हो सकते हैं? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी अभी स्टार्ट ही किया रिया हमने, टेंशन मत करो, ठीक है। क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट की फर्म जो है वो एक कंपनी हो सकती है? The answer is what? No, it can't be a company, ठीक है, बिकॉज उसमें लाइबिलिटी लिमिटेड होता है, बहुत सारा क्राइटेरियाज होता है।
ठीक है, it is no, ठीक है, we can not open up a company, ठीक है, we can either open up a partnership. अब पार्टनरशिप में क्या झमेला था पता है क्या? पार्टनरशिप में आराम तो बहुत है कि फॉर्मेलिटीज काफी कम है, फॉर्म करना बड़ा इजी है, चलाना बड़ा आसान है, बट आपको एक चीज याद रखना चाहिए कि लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। लाइबिलिटी क्या है भैया? अनलिमिटेड है, तो थोड़ा सा टेंशन वाली बात तो है, ठीक है। और company on the other hand जो है, अगर आप बाई चांस कंपनी खोलने का सोचे तो हमने अभी अभी आपको कंपनीज एक्ट पढ़ाया था सर, इसके बाद पार्टनरशिप एक्ट कराओगे क्या? गुड इवनिंग, ठीक है, हाँ जी, उसके बाद में आपको पार्टनरशिप एक्ट करवाएँगे, ठीक है। तो देखिए पार्टनरशिप जो है ना बड़ा सिंपल फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, ज्यादा झमेला नहीं है, ठीक है, सारा कोई झमेला नहीं है। सर ये क्लासेस कंप्लीट सिलेबस को कवर करेगा क्या सर? अरे पहले अभी पढ़ तो ले भाई, तू पढ़े पर उसके बाद मैं लास्ट में सारे क्वेरीज को सॉल्व करता है रे, तू पहले पढ़, मजा ले एक बार के लिए, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, पार्टनरशिप जो है उसके कुछ झमेला थे क्या? सबसे पहले झमेला क्या था? म्यूचुअल एजेंसी का, अगर किसी को याद होगा तो। म्यूचुअल एजेंसी मतलब क्या है? कोई भी कुछ भी करे, कोई भी फर्म में कोई भी कुछ भी कांड कर दे, उन सब के लिए अपन सब रेस्पॉन्सिबल हो गए, झमेला था, ठीक है। और अगर मैं सोचो एक्सट्रीम में जाऊँ और मैं कंपनी खोलूं तो कंपनी में खूब सारे कंप्लायंसेस है, आपको पता है। मैंने कंपनी एक्ट का आपको हल्का हल्का ब्रीफ ओवर दे दिया है, और आप अब लोग जब नेक्स्ट CA इंटरमीडिएट में आओगे तो आपको लेट लेट के मैं कंपनीज एक्ट पढ़ाऊँगा। That means company had companies have a lot of, they have a lot of compliances. इतना इजी नहीं है कंपनी को ऑपरेट करना, और खूब सारा फाइन्स और पेनल्टीज है, ठीक है। तो ये बड़ा एक्सट्रीम सा पार्ट हो गया, ये तो बड़ा एक्सट्रीम सा पार्ट हो गया, और ये भी एकदम एक्सट्रीम सा पार्ट हो गया, ठीक है। कुछ में कुछ बेनिफिट है तो नुकसान बहुत ज्यादा है, कुछ में कुछ बेनिफिट है तो उतना फायदा नहीं है। क्या करा जाए, क्या करा जाए? We have to come out into something which has a mix of both, which has a mix of both, ठीक है। समझ में आया क्या? चलेगा क्या? ट्रेडिशनल तरीके से लॉ किया तो बड़ा टाइम लग जाएगा, बहुत मेहनत लग जाएगा, शायद समझ में भी उतना अच्छा से नहीं आया, आ भी जाए। एकदम फटाफट ही किया, बहुत आराम से अपने हिसाब से किया तो सिलेबस क्या पता अच्छे से कंप्लीट ना हो। कुछ एक मिक्स बैग में बीच में आ जाए ना तो मजा आ जाएगा। उसी टाइप का mix bag of organisation is the LLP, ठीक है, is the limited liability partnership. And आजकल कई सारे CA फर्म्स जो है ना वो एलएलपी क्रिएट करते हैं, ठीक है। कई सारे CA फर्म्स जो पहले पार्टनरशिप फर्म क्रिएट करते थे वो अभी क्या क्रिएट करते हैं? Limited liability partnership. सर क्यों सर? क्योंकि limited liability पार्टनरशिप में कई सारे एडवांटेजेस हैं। बात समझ में आ रहा है? It has a lot of advantages, ठीक है, कि सर उसमें लाइबिलिटी क्या रहती है आपकी? लिमिटेड रहती है, बट क्योंकि टर्म पीछे पार्टनरशिप लिखा हुआ है तो आपको पार्टनरशिप का फ्लेक्सिबिलिटी का भी फायदा मिल जाएगा।
ठीक है, that is the benefit of a limited liability partnership. समझ में आया या नहीं आया मुझे पहले ये बताइए। Limited liability partnership word में ही बोल दिया है, लाइबिलिटी क्या रहेगा भैया आपका? लिमिटेड। लिमिटेड क्या रहेगा आपका? लाइबिलिटी। ठीक है, और इसमें कुछ एलिमेंट्स आपको किसके मिल जाएंगे? पार्टनरशिप के मिल जाएंगे। यस, बिग फोर्स भी एलएलपी है, क्या बात है, यही पार्टिसिपेशन चाहिए, बढ़िया। यस सर, समझ में आ गया सर। ठीक है, तो इसीलिए जन्म हुआ the limited liability partnership act 2008। और जितने मेरे बच्चे पढ़ते हैं शुरू से उनको पता है कि जब एक्ट होता है तो रूल्स भी होता है, तो we have the limited partnership act के रूल्स क्या है एज पर 2009। ठीक है, तो एक्ट भी है रूल्स भी है, क्या हम लोग से अलग अलग पढ़ेंगे क्या? नहीं, अपन लोग साथ में पढ़ेंगे, मस्त तरीके से पढ़ेंगे, साथ में पढ़ेंगे। सबसे पहले सर अपना स्टाइल एकदम अनोखा है, आपको पता ही है, ठीक है, कि भैया कब आया था पार्ट एलएलपी का एक्ट। देखो LLP act का जो बिल है, एलएलपी जो बिल है that came on the twelfth of December 2008। President भाई साहब ने उनको सेवेंथ जनवरी में साइन किया एंड तब से वो बन गया द limited liability partnership 2008। ठीक है, टोटल कितने सेक्शन है सर? 81 सेक्शन है। टोटल कितने सेक्शन है? 81 सेक्शन है। भैया सारे को सारे याद करने हैं क्या यार? सारे को सारे याद करने नहीं करने, टेंशन मत करो। This might be the only act जहां मैं बोलूंगा सेक्शन नंबर्स याद नहीं करना है आपको, अदरवाइज तो मैं हमेशा सेक्शन वाइज आता हूँ। ठीक है सर, पढ़ाऊंगा तो मैं सेक्शन वाइज ही, बट आपको सेक्शन वाइज याद नहीं करना है। 81 सेक्शन है एंड 4 शेड्यूल्स है। जिस तरीके से कंपनीज एक्ट में देवर 470 सेक्शंस, ठीक है, 29 चैप्टर्स एंड 7 शेड्यूल्स, इसमें कितने हैं? 81 सेक्शंस है और 4 शेड्यूल्स है। ठीक है सर, ठीक है, वी हैव LLP act 2008 में कितने सेक्शंस है? 81 सेक्शंस है एंड 4 शेड्यूल्स है। सर ये 4 शेड्यूल क्यों आया? दिमाग में तो पहले ये क्वेरी आ रहा है, ठीक है, ये 4 शेड्यूल्स क्यों आया? ठीक है भैया, सेकंड रिपीट कर दो। सेकंड रिपीट क्या कर दो सर, बताइए एक बार के लिए। ब्लर हो रही है वीडियो, ओके, अभी कंफर्म करो एक बार के लिए फटाफट। Is it fine, is it clear, is my voice clear? ठीक है, हाँ देखो मैं बता रहा हूँ आपको, वापस बता रहा हूँ एक बार के लिए, वो दोस्त पीपल वाज मिस्ड। ठीक है, पहले आपको पता है एक्ट के पहले एक बिल आता है, तो उसी तरीके से एलएलपी का बिल आया था ऑन द ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर 12/12/2008 में आया था। 12/12/2008 में, कितना? 12/12/2008 में। और प्रेसिडेंट साहब जब तो साइन नहीं करते तो वो बिल एक्ट नहीं बनता है, फिर उसको हम लोग पब्लिश करता है इन द ऑफिशियल गैजेट। तो प्रेसिडेंट साहब ने साइन कब किया था? सेवेंथ जनवरी 2009। हितेश ने पूछा वाई 2008? अब अगर यार हितेश मैं तुम्हें पूछूं कि तेरी जन्म कब हुई थी, मुझे बता, व्हेन वर यू बॉर्न, बता व्हेन वर यू बॉर्न। ठीक है, तब तक मैं कंटिन्यू करता हूं, तब तक मुझे बताना व्हेन वर यू बॉर्न। ठीक है, और LLP act has how much? 81 sections and it has 4 schedules. It has what? 4 schedules. ठीक है, समझ में आया क्या? 4 schedules. I know it's 4th November, which year बताना मेरे को। हाँ हितेश, ठीक है, अब सुनो, why 4 schedules, understand why the 4 schedules. देखो हाँ 2004 में, तो अब हितेश अगर तेरे मैं पूछूं, तेरे को मैं पूछूं कि 2004 ही क्यों, ठीक है, why did why 2004 then, क्या बोलेगा?
अरे उनका मन हो गया था उस वक्त निकालने का, समझ गया ना बात को, मन हो गया था, ठीक है, कि 2008 में ऐसा लगता है कि ले आना चाहिए, 2004 में हि-, लगा उनको कि हितेश आ जाना चाहिए, वैसे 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 समझ जाओ, समझ जाओ, ठीक है। अब मेरा बात सुनो, अब बात क्या हुआ, 2008 में आया, 2008 में जो बच्चे समझ गए ना वो समझ गए, अभी अभी आगे और एलोंगेट करूंगा ना तो बहुत हंसेंगे, ठीक है। ओ प्रेसिडेंट का साइन हुआ ना, उसमें तो दिक्कत नहीं है भाई, it was formulated at 2008, that's why, ठीक है, समझ में आया ना, legends can understand my jokes. अब मेरी बात सुनो, देखो LLP Act में कितना सेक्शंस है, 81 सेक्शंस है, सबके सब इतने बदमाश है ना, सबको ये जोक समझ में आ रहा है भाई, ओ तेरी 81 sections and how many schedules, 4 schedules. Yes sign किया था बट सब कुछ एक्ट रेडी था उस वक्त रौनक, इस वक्त, इस वजह से, ठीक है ना, राइट, ठीक है। अब सुनो, 81 सेक्शंस है, 81 सेक्शंस है एंड 4 शेड्यूल्स है, 81 सेक्शंस है और कितने शेड्यूल्स है, 4 शेड्यूल्स। अब मेरी बात ये है sir, why, what are this 4 schedules? सुनो, 2008 के पहले भी तो फर्म थे, कंपनीज थे, कंपनीज ने देखा अरे गवर्नमेंट ने एलएलपी डाल दिया, ये तो बहुत ही बढ़िया सिस्टम है, कितना आराम है, और बहुत सारे पार्टनरशिप फर्म ने सोचा हमें भी दो वो मौका, हमें भी मौका दो, हमें भी एलएलपी बनना है। तो ये जो 4 शेड्यूल है ना, उसमें से 3 schedule talks about all this things. ये 4 शेड्यूल जो है उसमें से 3 शेड्यूल टॉक्स अबाउट कि कोई बात नहीं, अभी तुम पार्टनरशिप फर्म है, कोई बात नहीं, कन्वर्ट कर लो अपने आप को एलएलपी में। अच्छा तुम एक पब्लिक कंपनी है, कन्वर्ट कर लो अपने आप को। अच्छा तुम एक प्राइवेट कंपनी है, कन्वर्ट कर लो अपने आप को, कोई टेंशन नहीं है, we are allowing all flexibility, ठीक है, हम सबको एक्सेप्ट करते हैं, हम सबसे प्यार करते हैं, आपको कन्वर्ट होने का कन्वर्ट हो जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं। फर्स्ट शेड्यूल बताता है, first schedule deals with the mutual rights and duties of the partners. The first schedule, 4 schedules था, ठीक है, 81 सेक्शंस याद कर पाओ या नहीं कर पाओ दिक्कत नहीं है, बट 4 शेड्यूल याद रखना आपको। सबसे पहला शेड्यूल क्या है, फर्स्ट शेड्यूल डील्स विद, देखो अच्छा जो लोग फर्स्ट टाइम कर रहे हैं साथ में लाइव क्लास कर रहे हैं, मेरा एक नियम है, मेरा एक नियम है, पहला बात तो कोई जाता नहीं है, दूसरा बात जितना बच्चा है वो लोग मेरे साथ बोल बोल के पढ़ता है, बोल बोल के, as if you are sitting in a live class, तो मेरा रूल है, तो आप लोग अगर नहीं बोल रहे हो तो पाप लगेगा, बल्ली बता रहा था, बोलना पड़ेगा साथ में। मुझे बताइए फर्स्ट शेड्यूल किसके बारे में बात करेगा, how many sections are there, सबसे पहले participate, how many sections are there in the LLP act, नहीं आपसे ही पूछ रहे हैं, आपसे बताइए, how many sections, 81 sections, how many schedules, 4 schedules, great. First schedule किसके बारे में बात करेगा, about the mutual rights and duties, about the mutual rights and duties of the partners, ठीक है, बिल्कुल कर सकता है Kashish, no issues, I will show you, don't worry, ठीक है, बताता हूं आपको, बताता हूं कशिश का आंसर मैं अभी बताऊंगा, वेरी गुड क्वेश्चन, ठीक है। अब सुनो मेरी बात को, सुनो बात सुनो, 81 section, 4 schedule. First schedule talks about what, the mutual rights and duties of the partner. अगर बाय चांस देखो, वैसे तो एलएलपी एग्रीमेंट होना कंपलसरी है, वैसे तो एलएलपी एग्रीमेंट होना कंपलसरी है, बट जब तक एलएलपी एग्रीमेंट रेडी नहीं है, अगर बाय चांस कुछ चीजें क्लियर नहीं है, तो भैया फर्स्ट शेड्यूल ने जो भी म्यूचुअल राइट्स एंड ड्यूटीज है ना ऑफ द पार्टनर्स के बारे में वो बता के रखा है, ठीक है, mutual rights and duties, very good, सब बच्चे ने पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया, I am loving it.
सेकंड शेड्यूल है कि सर मेरा एक पार्टनरशिप फर्म है सर, मेरा डिकरा है सर, पार्टनरशिप फर्म है तो डिकरा है मेरा, बहुत प्यारा डिकरा है, मेरे को इसको एलएलपी में कन्वर्ट करने का है सर, ठीक है। पहले बड़ा दुखी रहता था, इसे मुझे एलएलपी में कन्वर्ट करने का, कोई बात नहीं sir, follow schedule, second schedule, follow second schedule, ठीक है। एक्ट छोड़ने का मन ही नहीं करेगा भाई, जब मन होगा ना ऐसा पढ़ने का कि यार I need I need a curiosity यार, कैसे कन्वर्ट होगा रे, अगर मेरा एक पार्टनरशिप फर्म है और उसको मुझे एलएलपी में कन्वर्ट करने का है, कैसे करेगा रे, एक क्यूरियोसिटी आना चाहिए आपका। थर्ड शेड्यूल सर मेरा एक प्राइवेट कंपनी, इसमें कशिश का जवाब sir, is OPC a type of private company और नॉट, टेल मी, क्या ओपीसी एक टाइप ऑफ प्राइवेट कंपनी है? Is OPC a type of private company? The answer is yes. The answer is yes sir. तो शेड्यूल नंबर थ्री में गिरेगा क्या? Third schedule deals with conversion of private company to a LLP. Conversion of private company to a LLP. And schedule number four क्या बोलेगा? फोर्थ शेड्यूल क्या बोलेगा? Conversion of unlisted. Oh God sir, जितने बच्चे मेरे साथ में गहराई से लॉ पढ़ते हैं उनको पता है कि मैं कुछ भी ऐसे हवा में बात नहीं करता हूं। Unlisted public company, unlisted, unlisted public company. अच्छा बेटा, मतलब लिस्टेड कंपनी अगर है तो वो एलएलपी में कन्वर्ट नहीं हो सकता भैया। ना बाबा ना, इतना बड़ा एंटिटी लिस्टेड कंपनी आपको एलएलपी में कन्वर्ट होना है, मजाक कर रहे हैं? No, not allowed, not allowed. Only the unlisted public company can be converted into a LLP. Sir मजा, सर मक्खन यहाँ तो मजा आ गया सर, ठीक है। Only the unlisted public company can be converted into a LLP, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर दूसरा सवाल पूछते हैं, पहला समझ में आ गया, 81 sections, 4 schedules. What are the four schedules? पहला schedule talks about the mutual rights and duties. अच्छा, LLP Act को मेरे साथ में रिवाइज करना है आपको, ठीक है, मेरे साथ में पढ़ना है, मेरे साथ ही याद करना है, मेरे साथ ही क्वेश्चंस भी करना है जी। Number one, it talks about the mutual rights and duties of the partners. Schedule number two बताओ क्या है? Conversion of firm into an LLP. Number three, private company to an LLP. Number four, unlisted public company into LLP. Sir listed public company, ठीक है, फॉर वंस वृष्टि एक बार काम कीजिएगा, अगर टेलीग्राम ग्रुप में शेयर हो पाया तो मैं कर दूंगा, अदरवाइज प्लीज मेरे साथ में एक बार या तो अभी या तो बाद में क्लास के बाद में प्लीज जितना भी मैं नोट्स दिखाता हूँ उसका फोटो खींच लो, बाकी आपके बुक से ही एक्सट्रैक्टेड है, don't worry about it, तो बुक से ही आपके सारे को ट्रांसक्राइब्ड है, ठीक है, टेंशन मत करो, मैंने एक शब्द भी बाहर से इस्तेमाल नहीं किया, व्हेन नेसेसरी लगा कि थोड़ा सा इसको ठीक कर देता हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए तो वही वहां पे यूज किया, ठीक है, यस सर। अच्छा, लिस्टेड पब्लिक कंपनी जो है कभी भी एलएलपी में कन्वर्ट नहीं हो सकता, ठीक है, लिस्टेड पब्लिक कंपनी कभी भी एलएलपी में कन्वर्ट नहीं हो सकता। मेरा एक सवाल है आपसे, पूछे सर। बेटा देखो एलएलपी एक नया फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इसका ध्यान कौन रखेगा आप मुझे बताइए। ये एलएलपी जो है ये एक नया फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इसका ध्यान कौन रखेगा? Will the Indian Partnership Act 1932 guide him, और is it the Companies act which will guide, मतलब इन सिंपल है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट तो खैर आएगा ही नहीं। मैं पूछ रहा हूं कि जैसे होता है एक रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, जब आपने पार्टनरशिप पढ़ा होगा तो वहां पे आपने पढ़ा होगा रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, पढ़ा था ना आपने, जो हमें एग्रीमेंट के टाइम में इशू करेगा कि हाँ आप पार्टनरशिप फर्म हो, रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, ठीक है। मैं भी डाउट्स एक बार के लिए नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, एक बार के लिए मैं डाउट्स नहीं दे रहा हूँ, रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स। और एक होता है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज, ठीक है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी। अब रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के बारे में सर क्या ही बताया जाए, जिन्होंने भी मेरे से कंपनीज एक्ट पढ़ा है उनको पता है आरओसी क्या होता है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। इनका ध्यान कौन रखेगा आप मुझे बताइए, is it registrar of firms और द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज? यानी कि sir ministry of corporate affairs करता है या जो बाकी मिनिस्ट्री ऑफ फर्म्स, बाकी जो फर्म्स है, फर्म्स की तरह आता है, कौन सा आता है बताइए, रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स या फिर द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। कई बच्चे बोल रहे हैं रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, कई जन बोल रहे हैं आरओसी। सर क्योंकि पिच्छू में पार्टनरशिप दिख रहा है, पिच्छू में पार्टनरशिप दिख रहा है तो ये तो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स होगा। कई लोग बोलते हैं नहीं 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 सर, इनको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज गाइड करेगा। फैबुलस, राम राम जी, राम राम, राधे राधे एवरीवन, ठीक है। बताइए, बहुत जन रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज बोल रहे हैं, very good very good very good, ठीक है। इसके लिए मेरे पास एक क्लासिकल एग्जांपल है, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। एग्जांपल किसका लूं पता है क्या? मेघा का लेता हूं, मेघा का। Megha are you there? Confirm कीजिएगा मुझे, मेघा, मेघा का लेता हूं मैं, ठीक है। अच्छा ये काल्पनिक एग्जाम्पल है, ठीक, काल्पनिक एग्जाम्पल, इसको रियल लाइफ में मत मानिएगा बिल्कुल, ऐसा काल्पनिक नहीं है, मतलब कैन बी, बट, uh, नाम अलग अलग हो सकता है। सुनो मेरा बात सुनो, सुनो, पूरा ट्राई करेंगे मनीषा, डोंट वरी, पूरा ट्राई करेंगे, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, मेघा, अब मेघा जो है ना, मेघा है अभी अग्रवाल, मेघा क्या है अभी? अग्रवाल, ठीक है, अग्रवाल जी की बेटी है मेघा जो है अभी क्या है, अग्रवाल जी की बेटी है, ठीक है। बाद में मेघा ने बहुत पढ़ाई वढ़ाई किया, सब कुछ किया, सीए बन गई, उसके बाद में वो करेगी शादी, ठीक है। जनरली जो इंडियन सिस्टम है उसमें क्या होता है, शादी के बाद में देखो ऐसा नियम नहीं है, आप लोग मेरे ऊपर बैशिंग मत करिएगा अभी कि भैया आप क्या बोल रहे हैं, सब चीजें जरूरी क्या है, फेमिनिज्म ऐसा नहीं है, ऐसे मजाक में बोल रहे हैं। और आप लोग नॉर्मली जो प्रथा चलते आ रहा है ट्रेडिशन, उसमें क्या होता है कि नाम चेंज हो जाता है, ठीक है, नाम मतलब द सरनेम गेट्स चेंज। तो सोचो एग्जांपल मान लेते हैं एक बार के लिए कि मेघा का नाम जो है वो बदल के हो गया, मेघा अग्रवाल था तो मान लो मेघा का नाम हो गया आ, मेघा मेहता, मेघा मेहता एम एम, ठीक है, मेघा मेहता हो गया, ठीक है। अब क्या है, सुनो ना मेरी बात को, मुझे बताओ उसके अंदर रूट्स कैसा है, मतलब जो उसका, मतलब जो उसका अपब्रिंगिंग था वो किसने किया, अग्रवाल जी के फैमिली से। तो उसके अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कैसे हैं, वो कैसे हैं, अग्रवाल जी के। कैसे हैं, अग्रवाल जी के। कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे, अग्रवाल जी के। अच्छा, बट आप मुझे बताइए अब वो किसके घर पे चली गई है, मेहता जी के घर पे चली गई है। मेहता जी के घर पे चली गई है या नहीं? यस सर, मेहता जी के घर पे चली गई है, ठीक है। तो मेहता जी के जो भी नियम कानून होंगे हल्के हल्के, उसको फॉलो करना पड़ेगा जी, उनके जो भी बेनिफिट्स होगा उसको फायदा उठाएगा, यस, ठीक है। और जो गाइडिंग है, yes sir I am very attached to my Agarwal family, I understand, but एक बार के लिए अभी फिलहाल गाइड कौन करेगा आपको, तो मेहता फैमिली, राइट।
अरे यार मान लो कोई नहीं करता यार, मैं 500 साल पहले की बात कर रहा हूं, ठीक है ना, मान लो एक बार प्लीज प्लीज मान लो, ठीक है। अब बात क्या है, मैंने बोला मेहता जी अब जो है, मेहता जी अगर ओवरऑल देखेंगे ना कि देखो अब अ, हमारी बेटी बन गई है, ठीक है, तो अभी जो है अभी हमारी बेटी बन गई है, ठीक है, तो हम हम जो है हम हम इसका ध्यान रखेंगे, अब टेंशन मत करिए, आपने बहू नहीं दिया है, आपने बहू नहीं दिया, आपने हमें अ, बेटी दिया है, बेटी बेटी दिया है हमें, ठीक है, टेंशन मत कीजिए, हमारी बेटी की तरह। अब क्या है, हमारी बेटी बन गई है, हमारी परिवार में आ गई है, ठीक है, हमारी परिवार में आ गई है। तो कुछ ऐसा ही कहानी सर, क्या आप अचानक से कहां चले गए? अरे एलएलपी का भी यही कहानी है, एलएलपी पार्टनरशिप फर्म से आया है, पार्टनरशिप फर्म का उसके अंदर फीचर्स है, अंदर में अलग अंदर अंदर में फीचर्स डाला हुआ है उसका, मतलब उसका जो रूट्स है ना कहाँ का है, पार्टनरशिप फर्म का, फ्लेक्सिबिलिटी है, पार्टनर्स रहता है इसमें, इसलिए ना इसमें ना मेंबर्स नहीं बोलते, क्या बोलते हैं, पार्टनर्स बोलते हैं, ठीक है। बट क्योंकि अब शादी हो गया है, हाइब्रिड हो गया ना, थोड़ा सा विवाह हो गया इनका, तो बोलता है कि आप क्या बोलता है पता है क्या, आरओसी बोलता है मैं ध्यान रखेगा इसको, टेंशन मत करो, हमारी बेटी है। LLP partnership please please, now she is our girl, ठीक है, now she is taken, she is my girl, ठीक है, तो एलएलपी उसकी हो गई। तो थोड़े बहुत जो रूल्स रेगुलेशंस है वो आरओसी गाइड करता है, और इसमें इंडियन पार्टनरशिप एप्लीकेबल नहीं है, और कुछ कुछ फीचर्स कंपनी का भी इसके अंदर आता है ना, क्योंकि मेहता जी का फैमिली का भी तो कुछ कुछ फीचर्स एंटर होगा ना। यस सर, सर गजब गजब। अब तो कभी जीवन में नहीं बोलेंगे कि रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स है या रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है, obviously it is registrar of companies, क्योंकि विवाह हो गया है, एलएलपी आ गया है, हमारे घर पे आ गया है, तो अब किसकी पार्ट हुई, मेहता की पार्ट हुई। अब मेहता जी के हैं तो आरओसी, आरओसी आ जाएगा। ओहो हो हो, ओहो हो, तालियां बजाओ भाई, तालियां बजाओ। बोलते हैं पार्टनरशिप मायका है और आरओसी ससुराल, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। रूट्स कहाँ के हैं, पार्टनरशिप, दिल कहाँ पे था, पार्टनरशिप का, ठीक है, बट इसमें कुछ कुछ फीचर्स कंपनी के आ गए हैं। हाँ सर, अभी तो जीवन में नहीं बोलेंगे सर, इसीलिए अब इस पर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, इवन दो द फैक्ट कि पार्टनरशिप शब्द डाला हुआ है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 नहीं लगेगा सर, नहीं लगेगा सर, नहीं लग सकता, विवाह हो चुका है सर। क्या बात है, देखो जरा पर्सनल मत हो। हाँ, अब ये लोग मेघा मेहता को पूछ रहे हैं कहाँ है, बेशर्मो। बिल्कुल करवाया इनकॉर्पोरेशन, रिटर्न में करवाया तन्मय, प्लीज देखिएगा, आपको अगर याद नहीं हुआ, I don't remember the lecture number, if any student knows कि मैंने इनकॉर्पोरेशन ऑफ अ कंपनी कौन सा लेक्चर में करवाया था फास्ट ट्रैक का, तो प्लीज तन्मय को हेल्प कर दो। मैं बता रहा हूँ आप नहीं भूल सकते इनकॉर्पोरेशन, मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है सर। मजा आ गया सर, अब तो भूलेंगे ही नहीं। अब किसी को कंफ्यूजन है क्या? आप किसी को कंफ्यूजन है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, देखो हर राजेश, हर एक जो कॉर्पोरेट्स होता है ना, उसमें क्या होता है, देयर इज अ मिनिस्ट्री। तो जो हमारा ये कंपनी कंपनी का जो मैटर है ना, कंपनी का मैटर हो गया, एलएलपी का मैटर हो गया, ये सबको कौन गाइड करता है? Ministry of corporate affairs. It is a ministry, government का part, ministry of corporate affairs, ठीक है। तो कुछ भी अगर एक्ट रूल्स, जो भी मुझे एप्लीकेशन भरना है, कुछ भी करना है ना, तो मुझे मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के साइड में जाना होता है, M C A dot G O V dot in, M C A dot G O V dot in.
शिवानी तल थोड़ा मेरे सब पोपट हो गया एक्चुअली। मैंने एक्चुअली सोगा का टाइमिंग जो है ना वो 2024 का रख दिया, same date same time everything is fine, but 2024 का रख दिया, तो थोड़ा मेरे से ब्लंडर हो गया, ये मुझे बोलना नहीं चाहिए था बट हो गया, अब क्या कर सकता है, ठीक है। देखो एलएलपी ई फाइलिंग देख रहे हो आप, एलएलपी ई फाइलिंग वगैरह ये सब कहाँ गिर रहा है आपका, एमसीए, ठीक है। Ministry of corporate affairs RO RD को हायर करता है, आरडी के नीचे आता है आरओसी, ठीक है। बिल्कुल सर मक्खन है सर, बिल्कुल मक्खन है सर यहाँ तक, ओके सर। तो सर ये समझ में आ गया मेरे हिसाब से, दिस इज डन, नहीं भूलोगे आप कभी भी, ठीक है। एमसीए जो है गाइड करता है, registrar of registrar of companies guide करता है, यही एडमिनिस्ट्रेटिंग है ऑफ द LLP act 2008, ठीक है। कोई बात नहीं, सुनो अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। <clears throat> सर पहला सवाल दिमाग में आता है कि limited liability में कितने सेक्शंस थे, limited liability act में कितने सेक्शंस थे, मैंने बता दिया, शेड्यूल्स भी बता दिया मैंने, और उसके ऊपर गाइडिंग फोर्स, एडमिनिस्ट्रेटिंग फोर्स कौन है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब मेरे दिमाग में सेकंड क्वेश्चन क्या आएगा, भैया एलएलपी जो है वो है क्या, what is a limited liability partnership. पहला सवाल तो समझ में आ गया। दूसरा सवाल क्या है, what is the meaning of limited liability partnership, ठीक है। Yes sir. Regional director Om Rajesh ji, आपने लेक्चर नहीं देखा मेरा, ठीक है। रीजनल डायरेक्टर मतलब ये टॉप लेवल हो गए, ठीक है, सेवन आरडीज ऐसे होते हैं, उसके नीचे वो होता है, ठीक है। मैं लास्ट में बता दूंगा आपको, ठीक है, एक बार के लिए लास्ट में बता देता हूँ राजेश जी, बट आपको लास्ट तक रुकना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। यस अनिकेत जी, आपका नाम ले, मेरा नाम लो, मेरा नाम लो, ले लूंगा। अभी बहुत एग्जाम्पल्स है, टेंशन मत करो। जैसे मेहता जी का एग्जाम्पल आया ना, वैसे तेरा भी एग्जाम्पल आएगा मजे से, टेंशन मत करो, ठीक है। आइए, meaning, a LLP is a new form of legal business activity with limited liability. I think one word which summarizes everything is having limited liability. LLP खोलने का एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि we have a limited liability. It is a new form of business entity जो किसके पास क्या है, limited liability, ठीक है। ये एक alternative corporate business vehicle है that not only gives the benefits of a limited liability, ठीक है, ये limited liability का तो बेनिफिट देता ही है आपको, हमको ऐसा लगता है ये वन प्लस का एड है, आपको ये सारे बेनिफिट्स देगा at low cost, your flexibility. अच्छा, वन प्लस ने हमें स्पॉन्सर नहीं किया है, करने से अच्छा है, हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है, बट फिर भी ठीक है। मतलब sir it is an alternative corporate business vehicle which not only gives the benefits of limited liability, ये आपको limited liability, ठीक है। अरे रितु रुको एक बार, रुको आप फ्लोट एक बार रुको, हाँ बताता हूँ, रुको बता रहा हूँ रितु, एक बार रुकना, मैं तेरा डाउट को क्वेरी को सॉल्व करूंगा, पूरा पढ़ नहीं पाया मैं, ठीक है। अब सुनो, ये एक ऑल्टरनेटिव कॉर्पोरेट बिजनेस व्हीकल है जिसका जो आपको सिर्फ limited liability का बेनिफिट नहीं देता। देखो कंपनी खोलना मजाक नहीं है, एक बार क्लिक क्लिक कर लेने का फोटो शीट, एक बार फोटो क्लिक कर लो, एक बार मेरा सुन तो लो यार प्लीज, एक बार सुन लो। कौन जाने का बात क्या, आज जाने की जिद ना करो, मेहता जी ने बोले भाई रोक लो सब लोग।
मैं नहीं कराऊंगा नहीं तो, ठीक है सर। कंपनी खोलना मजाक नहीं है। एक तो कंपनी खोलने में इतना headache, incorporation of a company सबको याद है। सेकेंडली उसमें कंप्लायंस कॉस्ट बहुत ज्यादा होता है, बहुत ही ज्यादा होता है, ठीक है। तो बट एलएलपी में क्या फायदा है पता है क्या? Limited liability with low compliance cost, क्योंकि फॉर्म्स कम है, फॉर्म्स कम है, ठीक है, तो लो कंप्लायंस कॉस्ट है। तो पहला क्या है आपका? limited liability, ठीक है। नंबर टू क्या है? लो कंप्लायंस कॉस्ट। पहला क्या है? Limited liability, new age business form है। नंबर वन क्या है? Limited liability. नंबर टू क्या है? Low compliance cost. Number three क्या है? नंबर थ्री क्या है? नंबर थ्री क्या है मुझे बताइए, बताओ। जाने की बात क्यों किया, समझ अच्छा नहीं लग रहा था क्या आपको क्लास? ठीक है, इसमें फायदा क्या देखो, allows its partner the flexibility of organizing their internal structure as a traditional partnership। देखो क्या है ना, क्या कंपनी होने से तो क्या अलग अलग फॉर्म्स आ जाता है, अलग अलग स्ट्रक्चर आ जाता है, किसी को ये पोस्ट दो, किसी को वो पोस्ट दो। एलएलपी में क्या आराम है, पार्टनरशिप फर्म होना, पार्टनरशिप फर्म होना, ठीक है, जैसा हो वैसा चलाओ आराम से, कोई दिक्कत नहीं। आपका इंटरनल वर्किंग स्ट्रक्चर में हम कोई चेंजेस नहीं करेंगे, बिंदास करो, फ्लेक्सिबिलिटी है, ठीक है। तो फ्लेक्सिबिलिटी भी है इंटरनल स्ट्रक्चर में, like a traditional partnership. Separate legal entity भी है in true sense, separate legal entity भी है इन ट्रू सेंस। पार्टनरशिप में देखा जाए तो क्या होता है, म्यूचुअल एजेंसी, कुछ किसी ने कांड किया तो आप भी रेस्पॉन्सिबल हो जाओगे। यहाँ पे क्या है, एलएलपी का एलएलपी का लाइबिलिटी किसका होगा, एलएलपी का खुद का होगा, ठीक है। Hence LLP is a hybrid between a company and a partnership, ठीक है, समझ में आया? तो मेरे साथ में याद करने का सबसे पहले एलएलपी पढ़ने का सबसे पहला क्या है, ये एक नया फॉर्म ऑफ बिजनेस एक्टिविटी। अब तो नया नहीं, अब तो पुराना हो गया, बट चलो ठीक है, बुक में लिखा हुआ है, पढ़ लेते हैं। New form of business activity जिसमें लाइबिलिटी कैसा है, साथ में बोलो, साथ नहीं बोल रहे हो, नहीं बोल रहे हो, limited liability, ठीक है, limited liability. और ऐसा फ्लोटिंग स्टूडेंट्स नहीं चाहिए जो बैठ के इज्जत से पढ़ेंगे और मेरे को पसंद करते हैं, मतलब ऐसे पसंद करो ना करो, बट आपको फायदा हो रहा है तभी बैठने का। ऐसे फ्लोटिंग ऐसे देखने का दस मिनट, हाँ मस्त है, इंटरेस्टिंग आदमी है रे, बाद में कर लूंगा ना, अभी बैठ के करने का है। और दो लोग को और बुला लो कि साथ में याद करवा दूंगा मैं बैठ के। सबसे पहला क्या पॉइंट है बताइए, limited liability. नंबर टू क्या है, नंबर टू क्या है, लो कंप्लायंस कॉस्ट, क्योंकि नंबर ऑफ फॉर्म्स वगैरह जो है ना वो सब कम है, तो low compliance cost. Number three, number three क्या है, नंबर थ्री क्या है, फ्लेक्सिबल है। इंटरनल स्ट्रक्चर जो है ना पार्टनरशिप की तरह ही है, फ्लेक्सिबल है। क्यों? क्योंकि इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनाइजिंग जो है ना वो कैसा है, पार्टनरशिप की तरह ही है। सेपरेट लीगल एंटिटी है। सेपरेट लीगल एंटिटी तो फायदा क्या होता है कि एलएलपी का लाइबिलिटी अलग, पार्टनर्स का लाइबिलिटी अलग। समझ में आया क्या? हाँ sir. Hence it is called a hybrid between a company and a partnership firm. ठीक है, hybrid between a company and a partnership. Clear है सर, मजे है सर, मजे आ गया, एकदम बढ़िया सर, एकदम स्मूथ हो गया सर, बिल्कुल ठीक है, मक्खन। ये याद होगा दिमाग में सर। 81 schedules, 4 4 81 sections, 4 schedules is clear. वो 4 शेड्यूल्स क्या है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट नहीं गाइड करेगा, क्लियर है सर। और मीनिंग भी हमारा क्लियर हो गया है, limited liability.
लो कंप्लायंस कॉस्ट, फ्लेक्सिबिलिटी है in the internal structure of the partnership, separate legal entity और हाइब्रिड है। मजे सर, मक्खन सर, मक्खन, ठीक है। एडवांटेज क्या है? एडवांटेज क्या है ऑफ एन एलएलपी? सबसे पहला मैंने बताया आपको एलएलपी होता क्या है। नंबर टू क्या है? एडवांटेजेस ऑफ एलएलपी। सबसे दूसरा क्या है आपका? एडवांटेजेस ऑफ हाइब्रिड। हाइब्रिड मतलब दोनों में, दोनों जुड़ के बनता है, दोनों जुड़ के। थोड़ा सा, थोड़ा सा मेहता जी के भी लक्षण है, थोड़े मेहता जी के लक्षण भी है और थोड़ा बहुत अग्रवाल जी का लक्षण भी है। समझ में आया ना? जैसे अनिकेत जी जो है अगर बाद में विवाह करेंगे तो कुछ लक्षण दोनों के आएंगे ना, वैसे, ठीक है। एडवांटेजेस, एडवांटेजेस ऑफ एलएलपी, ठीक है। What is the advantages of LLP? Number one, number one, LLP itself will be liable for the full extent of its assets. मेरी बात सुनो, मेरी बात को सुनो, बहुत जरूरी बात बताने वाला हूं, सुनो। अगर आपने पार्टनरशिप पढ़ा था और आपने पार्टनरशिप अकाउंट्स भी किया होगा तो उसमें क्या होता है जनरली कि जब अगर फर्म वाइंड अप हो रहा है, जब फर्म वाइंड अप हो रहा है तो अगर बाय चांस पार्टनरशिप के एसेट्स सफिशिएंट नहीं है, जब पार्टनरशिप के एसेट्स सफिशिएंट नहीं है, बोले काव्या कोई डाउट है तो बताइएगा, अगर पार्टनरशिप के एसेट्स सफिशिएंट नहीं है तो क्या होता था, पार्टनर्स खुद अपने घर से लाते थे, पार्टनर्स जो है वो अपने घर से लाते थे। चलो बढ़िया, अच्छा है, ठीक है। पार्टनरशिप खुद अपने घर से लाते थे, ठीक है। I don't know the numbers have dropped, I don't know, ठीक है, बट जो भी है, ठीक है। एलएलपी जो है, एलएलपी जो है उसमें फायदा क्या है, वो पार्टनरशिप ना घर से लाते थे। एलएलपी में फायदा क्या पता है क्या? एलएलपी में फायदा ये है कि उसकी लाइबिलिटी जो है ना, उसकी जो लाइबिलिटी है वो लिमिटेड है बॉस, वो लिमिटेड है। उससे फायदा क्या होता है, बाई चांस अगर आपने एलएलपी से डील किया, अगर आपने एलएलपी से डील किया तो लाइबिलिटी एलएलपी का है, पार्टनर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड है to the amount of capital contribution, खत्म कहानी। उससे ज्यादा लाइबिलिटी पार्टनर्स की नहीं है। इससे बड़ा एडवांटेज और क्या होगा? And that means, that means sir ये सेम कॉन्सेप्ट हो गया like that of a company. Company में भी क्या था, कंपनी का लाइबिलिटी अलग था, मेंबर्स का लाइबिलिटी अलग था। सिमिलरली एलएलपी में भी एलएलपी का जो पार्टनर्स है उनकी लाइबिलिटी अलग है, लिमिटेड है, एंड, एंड एलएलपी की लाइबिलिटी अलग है। और आपको याद होगा कि जिस तरीके से एलएलपी के खुद के एसेट्स होते थे, इट वाज, जैसे कंपनी के खुद के एसेट होते थे, it was artificial legal person. Similarly LLP के भी खुद के एसेट होंगे, वो खुद डील कर सकता है, it can be sued, it can be sued, सब कुछ जैसे पार्टनरशिप का था ना वैसे एलएलपी का भी कर सकता है। LLP itself will be liable, will be what liable for the full extent of the assets. वो खुद के लिए लाइबल है, जितना भी है ना एलएलपी खुद से लाइबल है। मजा आ गया सर, मजा, क्लियर है बिल्कुल। Number two, liability of the partners is what? Limited. Sir major reason क्यों एलएलपी खोलता है इसीलिए कि पार्टनर्स की लाइबिलिटी क्या होती है, लिमिटेड होती है। Number three, it is a new form of legal business activity with limited liability, तो ये तो आपको पता है। Allows the partners the flexibility of organizing the internal structure, ठीक है, पार्टनर्स के पास में फ्लेक्सिबिलिटी है, just like a partnership act.
ठीक है, जैसे पार्टनरशिप एक्ट में फ्लेक्सिबिलिटी था, वैसे LLP act में भी पार्टनर्स के पास में फ्लेक्सिबल है। Yes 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 yes, liable. ठीक है, एक्सटेंट का मतलब हो गया लाइबल, शिवानी, वेरी गुड। और एक ऑल्टरनेटिव बिजनेस व्हीकल हो गया, एक अलग फॉर्म हो गया। जैसे हमने सोल प्रोप्राइटरशिप सुना, पार्टनरशिप सुना, कंपनी सुना, कंपनी में अलग अलग टाइप सुना, वैसे एलएलपी एक नया फॉर्म ऑफ बिजनेस आ गया। तो advantages is very similar to characteristics. ठीक है, क्लियर है बिल्कुल यहाँ तक? यस सर, मजे है सर, मजे है सर, मजे। क्लियर हो गया बिल्कुल यहाँ तक? सबको दिमाग में सेट हुआ या नहीं हुआ? कंफर्म करो रे फटाफट एक बार। सबको समझ में आ गया बढ़िया से? क्लियर है बिल्कुल? यस सर। हाँ तन्मय, फ्लेक्सिबिलिटी ऐसा है, ऐसे तो आगे मैं पढ़ाने वाला ही हूँ आपको, बट फ्लेक्सिबिलिटी ऐसा है ना कि जैसे पार्टनरशिप में कई सारा फ्लेक्सिबिलिटी था कि कुछ आपस में आपस में आप mutual rights and duties set कर सकते थे, आपस में एग्रीमेंट कर सकते थे आप, ठीक है, तो कई सारी फ्लेक्सिबिलिटी थी in the Indian partnership act, ठीक है, मतलब पार्टनरशिप फर्म, वही सेम फ्लेक्सिबिलिटी आप एलएलपी को भी देते हो। ठीक है, मक्खन है सर यहाँ तक? यस सर, समझ में आया? अभी ओशा वृष्टि को समझ में आ गया बढ़िया से? Okay Jitendra, I don't know why the glitch is coming up. भाई एलएलपी में मेन रूट आपने बताया कि पार्टनरशिप होगा तो आरओसी तो कंपनी की होती है, लेकिन फर्म के लिए एलएलपी नहीं होता। देखो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स का लॉजिक मैंने ओम राजेश आपको थोड़ी देर पहले बताया कि क्योंकि अब इसकी शादी हो गई है, अब इसका ज्यादा जो झुकाव है ना टुवर्ड्स द कंपनी का कैरेक्टरिस्टिक्स की तरफ आ रहा है। Yes you have the flexibility of the partnership, पर अब जो झुकाव है ना उस तरफ आ रहा है, इसीलिए अब उसको रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स हैंडल नहीं करता है। कौन हैंडल करता है? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज हैंडल करता है। ठीक है सर, मजे है सर, मजे सर, क्लियर है बिल्कुल यहाँ तक, मक्खन है सर यहाँ तक। मुझे बताइए एडवांटेजेस ऑफ एलएलपी, सर आपके याद भी कराओगे क्या ऐसे बैठ के? हम लोग याद कर लेंगे? नहीं, मुझे एकदम एक परसेंट भरोसा नहीं है, यही करके जाना है आपको। नंबर वन क्या है, एलएलपी जो है लाइबल रहेगा to the full extent of its asset, मतलब वो जितना उसका खुद के एसेट्स है ना वहां तक के लिए लाइबिलिटी रहेगा। मेंबर्स को आप ये नहीं बोल सकते कि सुनो एलएलपी का एसेट खत्म हो गया, बाजार में और लाइबिलिटी है तुम दो, नहीं बोल सकते, बिकॉज मेंबर्स की लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड। मेंबर्स बोलेगा मेरा लाइबिलिटी लिमिटेड है, अमाउंट ऑफ कैपिटल कंट्रीब्यूशन, और वो मैंने कर दिया है। इट्स ओशा नहीं ओशे, ओके ओशे, इज इट करेक्ट? ओशे, ठीक है, ओशे, ठीक है। और ये new form of business entity है, ये तो चलो ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी देता है आपको लाइक द पार्टनरशिप पर, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म की तरह फ्लेक्सिबिलिटी भी आपको देता है, एकदम क्लियर सर। सर ये पहला पन्ना क्लियर हो गया था बड़े से इंट्रोडक्शन, दूसरा पन्ना क्लियर हो गया, तीसरा पन्ना लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप क्या होता है, चौथा पन्ना एडवांटेजेस ऑफ एलएलपी। आप बोलोगे मन में सोचोगे कि सर छोड़ क्यों रहे थे हम, ठीक है, अब सुनो मेरी बात को, ठीक है सर, कौन है ना, कौन एलएलपी के पार्टनर बन सकते हैं, दिमाग में क्वेश्चन आता है, एलएलपी के पार्टनर्स जो है ना, पार्टनर्स कौन बन सकता है मुझे बताइए, ठीक है, मुझे बताइए एलएलपी के जो पार्टनर्स होते हैं ना वो कौन बन सकते हैं मुझे बताइए।
ठीक है, मुझे बताइए। जैसे एग्जांपल लेते हैं हम लोग, ओशी, ओशी, ओ बाप रे बहुत टफ नाम है, काव्या क्या एलएलपी की पार्टनर बन सकती है? आप मुझे बताइए, क्या काव्या एलएलपी की पार्टनर बन सकती है? क्या काव्या एलएलपी की पार्टनर बन सकती है? बताइए मेरे प्यारे बच्चों। The answer is yes sir, बिल्कुल बन सकता है। Yes sir, Kavya can become the partner of the LLP. ठीक है, क्योंकि इंडिविजुअल है। ठीक है सर, इंडिविजुअल का मतलब सिंगल होता है क्या? तब तो पता नहीं। अरे वो सिंगल है, इंडिविजुअल मतलब एक इंसान है ना। ठीक है, तो ठीक है, यस। क्या माइक, क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, क्या Reliance Industries Limited become the partner in an LLP? क्या Reliance Industries Limited become the partner, क्या वो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड पार्टनर बन सकता है इन एन एलएलपी? कंफ्यूजन आया। अनिकेत जी बोल रहे हैं यस, तुषार जी बोल रहे हैं no, yes when is a major. अरे अच्छा, ओ my god, great sir, great. Nikhil यार तुमने तो दिल जीत लिया यार मेरा, क्या बात बोला। बट she होगा काव्या तो आई थिंक काव्या लड़का है लड़की है, दोनों नाम होता है ना, तो मैं आई हैड बोथ स्टूडेंट्स। ठीक है, yes no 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 yes yes. ठीक है, the answer is sir yes sir, sir sir बन सकते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं। Reliance Industries Limited can become the partner of an LLP, can become the partner of an LLP. तीसरा सवाल सर, तीसरा सवाल, तीसरा सवाल सर, बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं सर। माइक्रोसॉफ्ट आईएनसी, ठीक है, या एप्पल आईएनसी, क्या वो इनके पार्टनर बन सकते हैं ऑफ एन एलएलपी? बताइए, क्या Microsoft INC can become the partner in the LLP? Tell me. Okay, तो टेल हर है, हाँ, she will become the major. ठीक है, ओके, बताइए क्या माइक्रोसॉफ्ट आईएनसी, ओ हो हो, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, यस भी बोला है और नो भी बोला है। मेरा बात सुनो, मेरा बात सुनो, ठीक है, I teach you the legal law. ठीक है, every individual, I teach you every individual, साथ में बोलेगा एवरी इंडिविजुअल और बॉडी कॉर्पोरेट, एवरी इंडिविजुअल और body corporate can become the member of an LLP. Every individual और, और, और what, every individual और body corporate can become the partner in an LLP. ठीक है, क्या काव्या एक इंडिविजुअल है? यस। ठीक है, और अगर काव्या सिंगल है तो बाकी सारे दोस्त भी खुश हो जाएँगे, सारे दोस्त जो है, सारे बच्चे खुश हो जाएँगे यहाँ पे। ठीक है, अभी रुको काव्या, दो सेकंड दो, सब क्लियर कर दूँगा, फिर बताना मुझे डाउट है तो। ठीक है, टेंशन मत करो, मेरे को पता है। सुनो, every individual can become the partner of an LLP. ठीक है, number two, every body corporate, every, क्या बोला मैंने? मैं कंपनी बोला क्या? मैंने कंपनी बोला क्या? मुझे सुना नहीं दे रहा क्या? मैं कंपनी बोला? The answer is no. Every body corporate, every body corporate can also become the partner of the can become the partner of the LLP, ठीक है। और आपको मेरा classical statement from companies act तो याद ही होगा, याद ही होगा। यस टेक्निकली, बट भरद्वाज मैं आपको जब ये कराऊँगा ना, अ, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, तो उसमें और क्लियर कर दूँगा। अभी एक बार के लिए एलएलपी में स्टिक रहता है थोड़ा सा, ठीक है ना, बता दूँगा मैं आपको। नाले सर बात ये है, बात ये कि हर कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट होता है। Every company is a body corporate, but all body corporates are not companies. हर एक कंपनी एक बॉडी कॉर्पोरेट है, बट हर एक बॉडी कॉर्पोरेट कंपनी नहीं है। Every company is a body corporate, but every body corporate will not be a, ठीक है। अच्छा एक बार को क्या पूछा है? यस यस करेक्ट, ठीक है, सही बोल रहे हो आप। मेरी बात सुनो एक बार, एक बार को सुनो बात को, ठीक है, मेरी बात सुनो। माइक्रोसॉफ्ट आईएनसी क्या वो एक कंपनी है? नहीं। बट क्या वो एक बॉडी कॉर्पोरेट है? यस। रिलायंस इंडस्ट्रीज क्या एक कंपनी है? यस। क्या वो एक बॉडी कॉर्पोरेट भी है? Yes. Every, every individual, every individual, every individual और a body corporate, every individual और a body corporate and become the, can become what? The partner of an LLP firm. मजे sir, sir confusion, sir confusion. पहला बात तो सर ये बताओ कि बॉडी कॉर्पोरेट क्या होता है। पहला बात तो ये बताओ कि बॉडी कॉर्पोरेट क्या होता है, पहला डाउट, अंश का डाउट। दूसरा डाउट ये आ रहा है, दूसरा डाउट ये है सर मेरा कि, आ, आ, सर तो फिर अगर बाय चांस सोचिए, आ, सारे के सारे लोग, सारे के सारे लोग अगर बॉडी कॉर्पोरेट्स होंगे, सारे के सारे लोग अगर बॉडी कॉर्पोरेट्स होंगे तो फिर फर्म चलाएगा कौन? फर्म चलाएगा कौन? अगर सारे के सारे लोग बॉडी कॉर्पोरेट्स होंगे तो चलाएगा कौन? ठीक है, okay, you have two doubts sir. यार आप तो यार माइंड रीडिंग कर रहे हो सर। ये दो क्वेश्चन हमारे दिमाग में आए थे कि पहला बात तो बॉडी कॉर्पोरेट क्या होता है, और दूसरा अगर बॉडी कॉर्पोरेट्स ही सिर्फ रहेंगे तो फर्म को चलाएगा कौन? Okay, first doubt, what is a body corporate? ठीक है, आय हाय हाय, अनिकेत पढ़ा हुआ है, वेरी नाइस। ठीक है, और अनिकेत को आज और मजा आएगा देखिएगा। ठीक है, आइए, यस सर, देखिए बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन जो है इसमें दिया हुआ है। इट मींस अ कंपनी। देखो बॉडी कॉर्पोरेट में क्या क्या इंक्लूड होता है, सुनिएगा मेरा बात को। बॉडी कॉर्पोरेट में क्या क्या इंक्लूड होता है सुनिएगा। सबसे पहले a company as defined under Companies Act 2013। Body corporate includes what? Body corporate का मैं अगर आपको प्रॉपर डेफिनेशन दिखाऊं एक बार के लिए, one second I will show you. ठीक है, फ्रॉम इंटरमीडिएट का नोट्स में मैं दिखाता हूँ क्योंकि वहां पे डेफिनेशन दिया हुआ भी है। One second I will show it to you, one second रुको मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि ऐसे कुछ छोड़ना नहीं चाहिए मेरे जीवन में, समझा ना, फिर ऐसे मन में रह जाता है कि यार बता देता अच्छा रहता। लिस्टेड कंपनी भेज बॉडी कॉर्पोरेट भाई।
यही क्या होना चाहिए मेरे हिसाब से तो, one person company, private company, हाँ ये रहा, ए बच गया, थैंक गॉड। ठीक है, ये देखो बॉडी कॉर्पोरेट का जो डेफिनेशन है ना, बॉडी कॉर्पोरेट जो डेफिनेशन है, ठीक है, बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन जो है, ठीक है, ले भाई बना दिया ना, कटाओ से मेरा, ठीक है। Body corporate definition is defined under 2 clause 11 in the companies act. क्या बोला है वो, बॉडी कॉर्पोरेट वही है which is incorporated outside India. ठीक है, body corporate includes a company, body corporate includes a company, company तो आएगा ही, but also the company which is incorporated outside India. ठीक है, which does not include cooperative society and such entities notified by the CG. ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी और कोई अगर पर्टिकुलर चीजें हैं जो नोटिफाई किया गया है सीजी के थ्रू, तो उसको हम लोग बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानते। सुनो, तो बॉडी कॉर्पोरेट्स में कंपनी तो आएगा ही, बॉडी कॉर्पोरेट्स में कंपनी तो आता ही है, साथ में वो कंपनीज जिनका इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुआ है उसको भी हम बॉडी कॉर्पोरेट्स मानते हैं। ठीक है, नंबर 2 सर बॉडी कॉर्पोरेट्स होता क्या है, जिसका एक देखो सेम कैरेक्टरिस्टिक्स, सेपरेट लीगल एंटिटी है, perpetual succession, right to have use a common seal, power to acquire, hold, dispose property, movable, immovable property, to enter into a contract, to be sued, by sued, इसको आपको क्या बोलते हैं हम लोग एज बॉडी कॉर्पोरेट। जैसे SEBI, SEBI is a body corporate but it is not a company, आपको याद होगा, it is not notified by the, it is not notified, that is why it is not notified by the CG, that's why it is a body corporate and not a company. तो बॉडी कॉर्पोरेट थोड़ा सा वाइडर टर्म है, body corporate is a wider term, company थोड़ा सा नैरो टर्म है। बॉडी कॉर्पोरेट के अंदर ही ना, बॉडी कॉर्पोरेट अगर ये बॉडी कॉर्पोरेट है, इसके अंदर ही कंपनी आ जाता है आपका, समझ में आया? तो अगर ये बॉडी कॉर्पोरेट पूरा है ना, तो इसके अंदर ही क्या आता है आपका, कंपनी आ जाता है। ठीक है, समझ में आया आपको, क्लियर है बिल्कुल है? तो body corporate is a wider term. ठीक है, यस सर, यस। तो सुनो, बॉडी कॉर्पोरेट में क्या लिखा हुआ है, एलएलपी में क्या लिखा हुआ है देखो, तो body corporate, body corporate means a company as defined in the companies act 2013। मैंने दिखा दिया आपको क्या डिफाइन किया है कंपनीज एक्ट में, ठीक है, as defined in the companies act 2013, वो मैंने दिखा दिया आपको, ठीक है, कि बॉडी कॉर्पोरेट वो होता है which includes a company which is incorporated, which is incorporated, which is incorporated outside India. Hello Shivansh, ठीक है, which is incorporated outside India, ठीक है, यस। इसके अलावा सर और क्या क्या बॉडी कॉर्पोरेट में इंक्लूड होता है? सर कंपनी वाला तो आ ही गया, कंपनी आता है और company incorporated outside India. Reliance Industries Limited, Reliance Industries Limited क्या वो एक कंपनी है? यस। क्या एक बॉडी कॉर्पोरेट भी है? यस। माइक्रोसॉफ्ट आईएनसी, उसका इनकॉर्पोरेशन कहां पे हुआ? इंडिया के बाहर हुआ। माइक्रोसॉफ्ट आईएनसी का इनकॉर्पोरेशन कहां पे हुआ? इंडिया के बाहर हुआ, ठीक है, इंडिया के बाहर हुआ। यस सर, तो इसीलिए वो कंपनी के डेफिनेशन में तो नहीं आता है, ऑल द कंपनी चैंपियंस, ठीक है, बट वो बॉडी कॉर्पोरेट के डेफिनेशन में आता है। हेलो राज राठौड़।
यस, अरे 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 रितु क्या बात है, ये सब मेरे बच्चे पढ़े हुए हैं मेरे से कंपनीज एक्ट, ये देख के अच्छा लगता है मुझे, ठीक है, यस। तो ये हो गया कंपनीज एक्ट का डेफिनेशन। एलएलपी जो है ना, एलएलपी को भी एक टाइप ऑफ बॉडी कॉर्पोरेट माना जाता है। It includes LLP registered under this act. Fabulous sir. That means body corporate includes companies in India, companies from outside India, I mean incorporated outside India, LLP registered under this act, यानी कि 2008 के एक्ट के थ्रू, या फिर एलएलपी इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, इसको भी हम लोग किसका पार्ट मानेंगे? बॉडी कॉर्पोरेट का पार्ट मानते हैं। समझ में आया आपको? ठीक है सर। एलएलपी बॉडी कॉर्पोरेट में क्या नहीं इंक्लूड होता है? कॉर्पोरेशन सोल, जो इंडिविजुअल लेवल पे, कॉर्पोरेशन लेवल पे चलता है, जैसे कोई किंग क्वींस होता है ना, queens, Queen Elizabeth and all those things, वैसे। फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी आपने सुना ही होगा, and if any any body corporate which is notified by the CG. Yes sir. अंश करते हैं थोड़ा देर, देखते हैं, मैं थोड़ा डिटेल में कराता हूँ हर चीज देखिए एक बार के लिए कि आपको हर चीज समझ में आए, ताकि आपको बार बार बुक को देखना नहीं पड़े। मतलब मेरा lecture is more than enough, ठीक है। यस, तो बॉडी समझ में आया क्या? तो एलएलपी जो है ना, LLP is a type of body corporate, LLP is a type of body corporate, पर हर बॉडी कॉर्पोरेट एलएलपी हो, नहीं सुन रहे हो, नहीं सुन रहे हो। एलएलपी जो है, LLP is a body corporate, LLP is a body corporate, but हर बॉडी कॉर्पोरेट एलएलपी हो जरूरी नहीं है। जरूरी क्या बोला आपने? नहीं है। शाबाश, समझ में आया आपको? क्लियर है बिल्कुल यहाँ तक। इसीलिए इसीलिए एलएलपी जो है उसके अंदर इंडिविजुअल भी मेंबर्स हो सकता है, नंबर टू बॉडी कॉर्पोरेट्स भी हो सकता है, और मैंने आपको बॉडी कॉर्पोरेट्स का डेफिनेशन दिखा दिया, ठीक है। बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल यहाँ तक, पक्की बात। तो अगर मैं एक बार समरी बनाऊं बॉडी कॉर्पोरेट का, अगर सिंपल लैंग्वेज में आपके लिए एकदम सिंपल तरीके से, तो बॉडी कॉर्पोरेट में क्या क्या आएगा? बॉडी कॉर्पोरेट इंक्लूड्स, ठीक है, body corporate includes companies, number two companies incorporated outside India, number three LLP incorporated under this act, number four LLP incorporated outside India. और जनरली देखा जाए तो कौन सा बॉडी कॉर्पोरेट कभी नहीं होता है? Does not include cooperative society, cooperative society and CG notified, इनको हम बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानते हैं। जी सर, मजे क्लियर हो गए एकदम मजे से, ठीक है, डन, ऑसम सर, ऑसम, मस्त पढ़ाई हुआ है सर, मस्त, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, मुझे बताइए कंपनी का मालिक कौन? कंपनी का मालिक कौन बताइए? कंपनी का मालिक कौन है बताइए? अच्छा, किसी को कोई अगर लिख रहा था तो ठीक है, चलो। कंपनी का मालिक कौन है? हु इज द मालिक of the company, tell me.
बताइए, हु इज द मालिक ऑफ द कंपनी? रितु है क्या मालिक? अच्छा अच्छा अच्छा, ड्रीम सी है क्या है सर? दस रुपए, दो रुपए की टॉफी क्या है? शेयर होल्डर्स, मेंबर्स है सर, मेंबर्स, ठीक है। अरे इंडिविजुअल लेवल पे जो कॉर्पोरेट आइडेंटिटी की तरह काम करता है ना, ओशी, वो होता है। किंग्स वगैरह होता है ना, कि इनका जैसे कुछ इनका कुछ स्टैचर ऐसा होता है कि वो कॉर्पोरेशन लेवल पे चलता है, वैसे उनका कुछ बोला हुआ it's like a corporate entity वाला पोजीशन वैसा, नॉट दैट रेलेवेंट, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, हु आर द मालिक of the company, who are the main owners of the company, the members. But आप मुझे बताइए, क्या मेंबर्स, जैसे मैं रिलायंस का शेयर होल्डर हूँ, मैं रिलायंस का मेंबर हूँ, क्या मैं जाके रिलायंस चलाता हूँ? क्या मैं मुंबई जाके ट्रैवल करके जाता हूँ और बोलता हूँ रिलायंस के जाके, अरे खोलो रे, खोलो रे, मालिक आया, अरे खोलो, कैसे करता है क्या मैं? शटर खोलो, शटर खोलो, रात को दो बजे जाके, रात को दो बजे जाके क्या मैं रिलायंस में जाके ये बोलता हूँ क्या, शटर खोलो, शटर खोलो, मालिक आया, मालिक आया, कौन मालिक है, ऐसे ऐसे करता है क्या? नहीं सर, आप मेंबर, आप मालिक हो, मानते हैं कंपनी के आप मालिक हो, बट कंपनी को चलाने वाले कौन है? कंपनी को चलाने वाले कौन है? Directors of the company, the board of directors of the company, right? The board of directors of the company. क्यों सर, क्यों है? आप क्यों नहीं चला रहे हो? बिकॉज कंपनी की एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। कंपनी की एक, क्या बोला आपने? हाँ, सेपरेट लीगल एंटिटी है, इसीलिए कंपनी के मालिक अलग है, मेंबर्स, और चलाने वाले अलग है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। अब यहाँ पे डाउट आएगा, sir what if a member is also director of the company? तो वो मेंबर अलग जगह में है, डायरेक्टर का रोल अलग जगह में है। समझ में आया क्या? It is a lucky thing कि वो मेंबर भी है, साथ में डायरेक्टर का पार्ट भी है, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का पार्ट भी है। ठीक है सर, मजे सर, कैसे कैसी बातें करते हो सर। सिमिलरली क्योंकि एलएलपी भी, LLP also has what? A separate legal entity. LLP also has what? A separate legal entity. तो उसके भी कुछ लोग होंगे जो मालिक होंगे, मतलब कि पार्टनर्स बोलते हैं उसको, और कुछ होंगे जो, जो एलएलपी को चलाते हैं, ठीक है, जो चलाते हैं, राइट। सिमिलरली ऐसे कुछ मेंबर्स होने पड़ेंगे जो एलएलपी को चलाता है। तो yes, LLP also has owners in the name of partners, and उनको चलाने वाले को बोलते हैं, जो, जो यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बोलते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं as, as what? Designated partners, ठीक है, एज व्हाट? डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, ठीक है, एज व्हाट? Designated partners. तो आपका सबसे बड़ा डाउट जो था दिमाग में कि भैया देखो, अगर सभी के सभी पार्टनर्स ऑफ एलएलपी अगर मेरे हिसाब से अगर बॉडी कॉर्पोरेट बन गए तो एलएलपी को चलाएगा कौन? और बॉडी कॉर्पोरेट का डेफिनेशन मैंने आपको करवाई दिया, तो भैया चलाने वाला पार्टनर्स वैसे भी नहीं है। हाँ, अगर कोई पार्टनर भी डेजिग्नेटेड पार्टनर है तो वो सोने पे सुहागा है, ब्यूटी विद ब्रेन्स, एक्सीलेंट, अजूबा।
ठीक है, बट चलाने वाला है डेजिग्नेटेड पार्टनर्स। चलाने वाला कौन है? एलएलपी चलाने वाला कौन है बताइए? एलएलपी चलाने वाला कौन है? नहीं बता रहे हो। एलएलपी चलाने वाला कौन है? Designated partners, designated partners, designated partners. और सर वो बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हो सकता, उसको इंडिविजुअल होना पड़ेगा। उसको क्या होना पड़ेगा? इंडिविजुअल होना पड़ेगा। और भी क्राइटेरिया है, उसको सिटीजन ऑफ इंडिया होना पड़ेगा, सब कुछ कुछ है, बाद में पढ़ाऊँगा, ठीक है। उसको क्या होना पड़ेगा? क्या होना पड़ेगा? ठीक है, डेजिग्नेटेड पार्टनर होना पड़ेगा। चलो ओके सर, समझ में आ गया, समझ में आ गया सर कि टेंशन नहीं है सर। बॉडी कॉर्पोरेट्स अगर पार्टनर्स है तो चलेगा, but designated partners body corporate नहीं हो सकते सर। क्या, क्या कॉन्सेप्ट बैठाया सर आपने, मजा आ गया। अब यहाँ पे काव्या जी का एक डाउट आया, काव्या जी ने एक डाउट डाला है, मैं बताता हूँ आपको। आप मुझे बताइए, सवाल का जवाब मुझे बत-, बताइए कि what is the minimum number of partners which are required to start an LLP? What are the minimum number of partners which are required to start an LLP? Tell me, बताइए मिनिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स कितने चाहिए ताकि आप एलएलपी को चला सको? I think everybody knows the answer. It is 2. It is what? 2. I want to ask you a सवाल. I want to ask you a सवाल. मैक्सिमम कितना हो सकता है? ठीक है, मैक्सिमम कितना हो सकता है? ओके ठीक है। किसी ने बोला 200, देखो एक्ट में लिखा हुआ नहीं है, एक्ट में लिखा हुआ नहीं है, ठीक है, बट कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ क्या है कि अगर किसी के पास भी 50 जन से ऊपर होता है ना तो it has to be an incorporated association. Generally 50 के ऊपर लोग बाग कंपनी में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई लिमिट एक्ट में लिखा हुआ नहीं है, बट विल गो अहेड, ठीक है। तो एक सवाल यहाँ पे आया था काव्या जी का, तो मैंने आपको सामने डाल दिया है, जब हम लोग डिस्कस करेंगे तो आगे क्लियर कर लेंगे। वेरी गुड, बहुत जनों ने नो लिमिट भी कहा है, दीपेश ने कहा, बिकॉज कोई भी लिमिट दिया हुआ नहीं है। कशिश, मैंने डेजिग्नेटेड पार्टनर अभी तक बताया ही नहीं है, बताया ही नहीं है। मैंने केवल ये बताया है कि ज-, आपने जो कंफ्यूजन दिमाग में आता है ना कि अगर if body corporates can become the partners then who will run the LLP, तो partners do not run the LLP, it is being run by the designated partners, it is being run by the designated partners. और डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो है वो कभी भी बॉडी कॉर्पोरेट्स नहीं हो सकते हैं। ये मेरा पॉइंट है। सर डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होते कौन है वो मैं आपको आगे बताऊं, उनके लिए प्रॉपर स्पेसिफिक सेक्शन है, हम तो सिर्फ बिल्डअप कर रहे हैं अभी आपके लिए। आपको समझ में आया या नहीं आया तक? ठीक है, आपने बहुत कुछ चीज ऑलरेडी कर लिया है, इफ यू डोंट नो, ठीक है। LLP act में आपने बहुत कुछ चीज ऑलरेडी कर लिया है, मेरे बात पर सुनो मेरी बात को, ठीक है, ओके सर क्लियर, ठीक है। वन मोर टर्म जो मुझे समझाना है आपको, जो कि जरूरी है समझाना, वो है फाइनेंशियल ईयर का कॉन्सेप्ट। सर, सर हम लोग अकाउंट्स में चैंपियन है सर, समझ में आना, मतलब सर अकाउंट्स ना, अकाउंट्स वो मेरे नाम के पीछे लगता है। <laughs> फाइनेंशियल ईयर समझाने वाला है। First April to thirty first March, first April to thirty first March, ठीक है।
पब्लिक में नहीं होता बाबू काव्या, वो प्राइवेट में होता है, मिनिमम टू मैक्सिमम 200, ठीक है। और मेरी बातों को सुनो, financial year starts from first April to thirty first March, तो सुनो मेरा बात को, ठीक है। अगर एक एलएलपी, एक सर ब्लू अच्छा नहीं लग रहा, व्हाइट यूज करो, ठीक है। अगर एक एलएलपी एक आठ दो हजार बाईस से एलएलपी शुरू हुआ है तो इसका फाइनेंशियल ईयर कब एंड होगा मुझे बताइए, इसका फाइनेंशियल ईयर कब एंड होगा मुझे बताइए। सर अब आप हमारा ईगो हर्ट कर रहे हो, क्यों यार, क्यों ऐसा, मैंने ऐसे क्यों कर रहे हो? ये भी कोई क्वेश्चन है पूछने का? ऑब्वियसली थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार तेईस, like it's common sense, come on grow up sir, ठीक है, yes okay. If it is first September then sir common sense again, for God's sake sir, क्या पूछ रहे हो? Okay, now if it is first October, if it is first October 2022 then बताइए क्या होगा आपके हिसाब से? फुल डेट चाहिए मुझे। If it is first October 2022 तो क्या होना चाहिए आपके हिसाब से? If it is first October 2022 तो क्या होना चाहिए आपके हिसाब से बताइए। थर्टी फर्स्ट मार्च नहीं चलेगा बाबू, ईयर बताओ, ईयर, हमका ईयर बताइए। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 बोल रहे हैं मेघा। जितेंद्र जी, जितेंद्र जी ने अभी देखा है इसलिए बोला आंसर। रितु जी ने कहा थर्टी फर्स्ट, अरे thirty first March of which year रे, माय बर्थडे तो व्हाट। काव्या मेहता बोलते थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 सर आप इरिटेट कर रहे हो हमें बहुत ज्यादा, like it's very, it's very normal sir, it's twenty, दो हज़ार तेईस तो होगा सर, ऐसा कोई बोला नहीं है, मैं एक्टिंग कर रहा हूँ। मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनो, ठीक है। गुरशाकी, गुरशाकी कौर ने सही जवाब दिया है, बिल्कुल। सुनो, अगर कोई एलएलपी इनकॉर्पोरेट हुआ है आफ्टर द थर्टीएथ ऑफ सितंबर, अगर तीस सितंबर के सितंबर, सितंबर, इफ थर्टीएथ सितंबर के बाद में इनकॉर्पोरेट हुआ है ना एलएलपी, तो उसका फाइनेंशियल ईयर उस साल एंड नहीं होता है, नेक्स्ट ईयर एंड होता है, ठीक है, नेक्स्ट फॉलोइंग ईयर में होता है। यानी कि if an company, not company, LLP, if a company, if an LLP is incorporated after thirtieth September 2000 something, तो उसका नेक्स्ट ईयर में होगा। नेक्स्ट ईयर मतलब सर एक दस दो हजार बाईस का अगर है ना, तो कब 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 होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 नहीं, दो हजार चौबीस, दो हजार क्या होगा, चौबीस, चौबीस को होगा। समझ में आया आपको? क्लियर है? अब रीड कर दो, देखो, means the financial year that starts from the first day of April to the 31st March of the following year. However, in case of an LLP, ध्यान से पढ़िएगा, however, in case of an LLP which is incorporated, which is incorporated after the 30th September, 30th day of the September of a year, the financial year shall end on the 31st March of the year following that year, following that year. समझ में आया आपको? जो ईयर में एंड होना चाहिए था उसका फॉलोइंग ईयर में एंड होगा। आफ्टर, आफ्टर थर्टी सितंबर हुआ तो उसी साल होगा, यस, आफ्टर।
ठीक है सर। यार फाइनेंशियल ईयर में भी आप ऐसे दिल खोल दोगे, समझ में नहीं आया था, पता नहीं था सर, आप ऐसे कर दोगे हमारे साथ में। यस सर, मजा तो आना ही चाहिए ना जीवन में। चलो देखो सब कुछ खत्म कर दिया, बॉडी कॉर्पोरेट क्या होता है समझा दिया, एडवांटेज समझा दिया, सब कुछ दिमाग में सेट करा दिया आपको प्रॉपर्ली। फिर मत बोलना भैया याद नहीं हो रहा एलएलपी, छोड़ दूं क्या एलएलपी? नहीं छोड़ना है रे, क्यों छोड़ना है, ये lecture देके चला जाना एटलीस्ट, ठीक है, याद आ जाएगा आपको पक्का से। आओ सर, ये तो आपको हम, हम पढ़ाएंगे आपको, ठीक है, पढ़ाइए। कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर सैलिएंट फीचर्स ऑफ एलएलपी। सबसे पहले it is a body corporate, I think you know it, it is a body corporate, ठीक है, it is a type of body corporate, क्योंकि हमने देखा कि एलएलपी जो है उसका एक सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, it has a limited liability, hence it is a body corporate. Perpetual succession, sir, partners may come, partners may go, but the LLP should go on forever because LLP का एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, तो death insanity of the partners की वजह से कंपनी एलएलपी का एग्जिस्टेंस में फर्क नहीं पड़ना चाहिए। सर ये तो कंपनी का रिवीजन लग रहा है, यही तो मजा है। बॉडी कॉर्पोरेट। नंबर टू क्या है आपका? Perpetual succession. Number three, separate legal entity. Separate legal entity, LLP का अपना एक सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस है, एलएलपी का एक सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस है। उससे फायदा क्या होता है? एलएलपी का खुद का एसेट्स है, खुद का लाइबिलिटी है, मेंबर्स का जो लाइबिलिटी है लिमिटेड रहता है, तो जो भी लाइबिलिटी है वो किसका है? एलएलपी का ही है, it is not of the members. Mutual agency इसमें है या नहीं है? म्यूचुअल एजेंसी यानी कि एक ने कुछ किया उसकी वजह से दूसरा को कांड हुआ, को नहीं, आराम। म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट ही एलएलपी में नहीं है, टेंशन ही नहीं है। सर इसमें एलएलपी एग्रीमेंट होता है, yes sir, and it is compulsory. LLP agreement जो है वो क्या है? कंपलसरी है। It is an artificial legal person. LLP just like a company can enter into contracts, can buy properties, okay, can buy properties, they can be sued or be sued. Yes sir. Common seal optional है, कॉमन सील भी आपके लिए। limited liability, सर क्या ही बताया आपको, limited liability पता ही है आपको, मेंबर्स की लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड है। इनकी बिजनेस मैनेजमेंट कौन करता है? बिजनेस का कौन करता है? जो अभी मैंने पढ़ाया आपको, मैनेजमेंट कौन करता है? Designated partners. Minimum and maximum number of members ये बताएंगे आपको कितना होता है। इंपॉर्टेंट चीज, ये पार्टनरशिप में भी कॉमन है, एलएलपी में भी कॉमन है। सुनो, अगर मैंने एक एलएलपी खोलने की सोची, मैं सोच रहा हूं कि चैरिटी करूं, ठीक है, मैं थोड़े गरीबों को ना खाना बांटूं, उसके लिए मैं एलएलपी सोच रहा हूं, एलएलपी खोलने का। Can I open an LLP? Can I open LLP? DP DP लिख रहे हैं डेजिग्नेटेड पार्टनर्स को। एक्सीलेंट सर, एक्सीलेंट, मजा आ गया। ऐसा पार्टिसिपेशन करने दो ना तो मजा आ जाता है। मुझे बताइए, बताइए, I want to do a charity work, you know, I am a very charitable person, तो I want to do charitable work, मैं लोगों को खाना खिलाना चाहता हूँ, क्या मैं एक एलएलपी ओपन कर सकता हूँ? The answer is what? No sir, you can not open an LLP, because LLP केवल किसके लिए होता है? बिजनेस पर्पस के लिए, और वो भी प्रॉफिट अर्न करने के लिए, ठीक है। आई कैन नॉट तुषार, मैं नहीं खोल सकता हूँ, बिकॉज एलएलपी जो है बिजनेस पर्पस के लिए ही खोल सकते हैं हम लोग। इन्वेस्टिगेशन में आएंगे हम लोग। कन्वर्जन इनटू एलएलपी, आप इस कोई भी फर्म जो है except listed company, except listed company, हर शेड्यूल में आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है to convert yourself into LLP. E filing of documents, physical filing नहीं होता है, आपको आरओसी को डायरेक्टली सबमिट करना पड़ता है, ई फाइलिंग होता है डॉक्यूमेंट्स का। और sir there is a concept of foreign LLPs also. आपको याद होगा फॉरेन कंपनी, याद है किसी को फॉरेन कंपनी? किसी को याद है foreign company? Do you remember the concept of foreign company? Sir कैसे भूल सकते हैं सर, आपने पढ़ा है कंपनी एक्ट, भारी लेक्चर ही होगा। A company, a foreign company means a company which is incorporated outside India, means a company which is incorporated outside India, having a place of business in India, having a place of business in India, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, ठीक है, थ्रू एजेंट, ठीक है, और थ्रू अदरवाइज, उसको हम बोलते थे एज फॉरेन कंपनी, ठीक है। टू क्लॉज 42, क्या बात है, you have all my hearts, ठीक है, टू क्लॉज 42 बोल दिया आपने। वैसे सेम कॉन्सेप्ट एलएलपी का, एलएलपी का फॉरेन एलएलपी क्या होगा sir? Foreign LLP refers to those LLP which is incorporated outside India, having a place of business in India, बाकी एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मजे मक्खन है सर, मक्खन सॉलिड है एकदम सॉलिड, कोई दिक्कत ही नहीं आ रहा सर। अब सुनो, इसमें पूरा पॉइंट याद करना है क्या सर? नहीं, पहला बात तो याद ही नहीं करना है, क्योंकि कुछ कुछ कॉमन सेंस से निकालोगे आप, ठीक है। ये body corporate, perpetual succession, separate legal entity, ठीक है, म्यूचुअल एजेंसी नहीं होता है, कॉमन सील ऑप्शनल है, बिजनेस पर्पस के लिए ओपन करता है, फॉरेन एलएलपी का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, limited liability है, वैसे कुछ 10-12 पॉइंट तो ऐसे याद हो जाएगा आपको, ठीक है। इतने करने का, याद नहीं करना please, don't try to recall so much because आपके पास उतना वक्त भी नहीं है पहला बात, और इतना ऐसे कोई नहीं पूछेगा state all the characteristics of LLP, 58 marks, ऐसा नहीं बोलेगा आपको, ठीक है, ऐसा नहीं बोलेगा, तो बिंदास रहने का, ठीक है, टेंशन नहीं है, कुछ कुछ पॉइंट्स आपको देख के समझ में आ जाएगा। यस, एलएलपी का पर्पस खाली बिजनेस करना है, प्रॉफिट अर्न करना है, चैरिटेबल पर्पस, जैसे कि सेक्शन 8 कंपनी था, वैसा कॉन्सेप्ट एलएलपी का नहीं है, ठीक है। कई लोगों ने सेक्शन 8 कंपनी कहा था यहाँ पे, बट वैसा कॉन्सेप्ट एलएलपी का नहीं है। एलएलपी एंड पार्टनरशिप फर्म दोनों के दोनों, सर क्या बात है सर, एलएलपी के साथ पार्टनरशिप फर्म भी समझा रहे हो? Yes, LLP and partnership firm can only be incorporated for the purpose of doing business and that to earning profits. Yes sir, मजे आ गए सर, आइए, ठीक है, आइए सर, अब तो मुझे मजे करने हैं। देखियो LLP is a body corporate, ठीक है, जो आपने यहाँ पढ़ा ना पॉइंट्स, उसी का हल्का सा मैंने बाइफिकेशन में पॉइंट्स दे दिया आपको। LLP is a body corporate, देखो क्या लिखा था, सेक्शन 3 नहीं याद करना, सेक्शन नंबर ये सब of the LLP Act provides that LLP is a body corporate formed and incorporated under this act, ठीक है, बॉडी कॉर्पोरेट है वो एक, it is formed and incorporated under this act, यानी कि LLP Act 2008 के तहत एलएलपी जो है it is formed and incorporated under this act, यानी कि LLP Act 2008 के तहत उसको इनकॉर्पोरेट होना पड़ेगा। यस सर, और इसकी लीगल सेपरेट एंटिटी है from that of its partner, यानी कि एलएलपी अलग है और उसके पार्टनर्स अलग है। Unlikely to be heard but it's true, ठीक है। तो क्या लिख, यहाँ पे सिंपल सा चीज क्या है, it is incorporated.
Incorporated under this act plus separate legal entity, ठीक है, जो कि यहाँ आपको मिल जाएगा ये वाला। यस सर, वो एक बॉडी कॉर्पोरेट है जो कि इनकॉर्पोरेटेड अंडर दिस एक्ट है। Number 2, it has a separate legal entity. Next, next point क्या है? Perpetual succession. The LLP, the LLP can continue its existence. The LLP can continue its existence irrespective of the changes in the partners. Death, insanity, retirement or insolvency of the partners have no impact on the existence of the LLP. मजे है सर, सर सेम लग रहा है सर, एकदम कंपनी एक्ट लग रहा है सर, एकदम मजे आ गए सर यहाँ पे तो। यस सर, देखा मजा है ना कि आपने वही सेम लाइन पढ़ा था, वहाँ पे मैंने याद करवाया था आप लोग को कंपनीज में दबा के कि भैया देखो एलएलपी का एग्जिस्टेंस जो है ना वो रहेगा despite the change in, despite the change in the partners, ठीक है। LLP will not change, sorry, LLP's existence won't be hampered due to the changes in the partners, ठीक है, चाहे डेथ हो, चाहे इंसॉल्वेंसी हो, चाहे इंसैनिटी हो, ठीक है, एलएलपी तो चलते ही रहेगा, ठीक है। यस सर, कल भी होगा, कल भी 5 बजे है हमारा class, tomorrow also 5 PM, same schedule रहता है अपना, सेम ऑलमोस्ट सेम। इस वीक में तो सेम ही है अपना, टेंशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वीक से अपन मॉर्निंग आएँगे, नेक्स्ट वीक से अपन मॉर्निंग आएँगे, ठीक है ना। इस वीक अपन शाम को आ रहे हैं, बाकी नेक्स्ट वीक अपन मॉर्निंग से आएँगे। But it was very fast. What was very fast, Hitesh? What was fast, man? Okay, तुम क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे बताइए सेपरेट लीगल एंटिटी तो आपको क्या ही पढ़ाऊं मैं। नहीं नहीं Gopal, listed companies can not be converted into LLPs, ठीक है, listed companies can not be converted into LLPs. मेरी बात सुनो, सेपरेट लीगल एंटिटी मुझे पढ़ाना पड़ेगा, मुझे बताइए के लिए। सर आता है सर, आता है sir. LLP is a separate legal entity, LLP is a separate legal entity, ठीक है। Aniket, I have no idea about it यार। आप लोग आपस में देखो, अनिकेत का has a doubt for BCR, if anybody can help him for BCR please let him know, ठीक है, फॉर बीसीआर, ठीक है। Your friends is happening needing a help, a friend in need is a friend in need, help your friend. I don't know about the channel and all, that's why I don't know, sorry, ठीक है। But if there is anybody who can help him please आप लोग चैट में लिख सकते हो, ठीक है। अपनी बात सुनो sir, LLP is a separate legal entity, LLP is a separate legal entity. इसका मतलब क्या हुआ सर? ये इसका मतलब ये हो गया कि पार्टनर्स का जो पर्सनल एसेट होता है ना, पार्टनर्स का जो पर्सनल एसेट होता है, they are not liable for the acts of the LLP. सुनो, एलएलपी ने अगर कोई भी लायबिलिटी क्रिएट कर दिया, एलएलपी ने, एलएलपी ने कुछ सामान बाकी में ले लिया और एक लायबिलिटी क्रिएट हो गया, क्रेडिटर्स क्रिएट हो गया, इसका ये मतलब नहीं है कि पार्टनर्स के पर्सनल एसेट्स लायबल हो जाएँगे for the payment to the creditors. मतलब क्रेडिटर्स का अगर पैसा बाकी है ना तो वो एलएलपी के पास जाएगा, पार्टनर्स के पास नहीं जाएगा। वो एलएलपी को बोलेगा एलएलपी साहब प्लीज आप मेरे पैसे वापस कर दो, ठीक है।
Yes sir. और अनिकेत, लिस्टेड कंपनी को अनलिस्टेड करना is not a very easy process, मैं बताता हूँ आपको, it's a very difficult process, ठीक है। We are actually handling one, तो वी नो इट, ठीक है। It's a very difficult process, <clears throat> it's a good process, मतलब अगर as a CA you get certain works, it's a great thing, ठीक है। तो यानी कि पार्टनर्स का पर्सनल एसेट जो है, पार्टनर्स का personal asset won't be liable, it will not be liable. Mutual agency, sir कोई टेंशन नहीं है सर, म्यूचुअल एजेंसी के वर्ड देख के सर बहुत प्यार आ रहा है सर, क्योंकि सर हर पार्टनर इंडिपेंडेंट है और कोई पार्टनर एक दूसरे के एक्ट से लायबल नहीं है, there is no mutual agency sir. Best तो यही है sir. There is an LLP agreement, mutual rights and duties of the partners are with, are governed within the LLP agreement, ठीक है। LLP agreement के तहत होता है, पूरा LLP agreement बनता है और उसके तहत रजिस्टर होता है। Yes, LLP is separate from its members. Okay, किसी ने बोला यूट्यूब में है लेक्चर्स, ओके मैंने एक बार लर्न कर लिया था करके स्पीड ठक ठीक लगा। Okay, I don't know what क्या हो रहा है, मेरा स्पीड में कोई दिक्कत है क्या? अरे यार नेट खत्म कर लिया यार तुम लोग, नेट तो खत्म मत करो कम से कम, कैसे पढ़ेंगे नहीं तो बताइए हम लोग। मेरा स्पीड में कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा ना? I don't think so I am going very fast. एक बार रीड कर लो फटाफट ये पॉइंट्स सारे, फटाफट रीड करो फटाफट। I am giving you a minute, quickly read it please. ठीक है, अरे थोड़ा रिचार्ज कर लो यार, जो कुछ आता है ना टॉप अप वगैरह कुछ तो आता होगा। थोड़ा लैग कर रहा है शिवांश, लैग कर रहा है, क्या लैग कर रहा है? शिवांश बोला मैंने, शिवांश, शिवांश 19 का, 19 का सर समझा नहीं Isha, can you just repeat your question once? मेरा घर फाइबर है, वाह पूरा घर ही फाइबर का है क्या? मेरा घर फाइबर है। लैग कर रहा है video, okay okay sir. Unlisted company कौन सा होते हैं? जिनके securities are not listed on the recognised stock exchange, जिनके securities are not listed in the recognised stock, जैसे बीएसई, एनएसई सुना ना, पुणे स्टॉक एक्सचेंज, तो ये सब में अगर लिस्टेड नहीं है उनके सिक्योरिटीज, मतलब public can not go and buy the securities via this listed, via this recognised stock exchange, उसको हम लोग बोलते हैं अनलिस्टेड, uh, अनलिस्टेड कंपनीज।
ओके, सबने रीड कर लिया? Done, can I move ahead? जी सर, याद हो गया सर। बॉडी कॉर्पोरेट पता ही है आपको, incorporated under this act, same एकदम जैसे companies means a company which is incorporated under this act और any other previous company law. Similarly क्योंकि इसमें तो एलएलपी का केस में तो कोई प्रीवियस कंपनी लॉ ही नहीं है ना, पहली पहली बार हुआ था, फर्स्ट लव, ठीक है, फर्स्ट लव, बेबी लव है ये, baby love, that is why it is written as incorporated under this act plus separate legal entity तो है ही। परपेचुअल सक्सेशन, सर मैं पार्टनर्स में कम पार्टनर्स में go, but the LLP goes on forever, यानी कि death insanity of the partner से कुछ फर्क पड़ता नहीं है। सेपरेट लीगल एंटिटी, एलएलपी की लायबिलिटी अलग है, पार्टनर्स की लायबिलिटी अलग है, partners personal assets won't be liable for the acts of the LLP, ठीक है, there is no mutual agency and आपस में होता है एक आर्टिफिशियल पर्सन, ठीक है। ओके, कुछ लोगों को शायद मेरे हिसाब से बीसीआर में जो हेल्प चाहिए था वो शायद मिल गया होगा आई थिंक, तो इट्स अ ग्रेट थिंग। बिल्कुल पूरा चैप्टर करवाएंगे, क्यों नहीं करवाएंगे पूरा चैप्टर, बताइए एक बार के लिए मुझे। आधा चैप्टर को छोड़ता है क्या? बस ऐसे बोल दूंगा ओके देन गाइस, ठीक है, टेक केयर एवरीबॉडी, ओके बाय, ऐसे बोलूं क्या? नो, नो। नहीं रिश्ता, उसमें कंपनी लिखा हुआ था, याद करो। If there is any form of entity body corporate which is notified by the CG, तब वो इंक्लूड नहीं होगा बॉडी कॉर्पोरेट में, ठीक है। यस, नाउ आर्टिफिशियल लीगल पर्सन में वही same point sir, artificial legal person में क्या है, it is clothed with the right of an individual, याद है ना आपको, it is being clothed, C L O T H E D, sir जिसको याद नहीं है फैंसी वर्ड, जिसको याद नहीं करने का है, LLP is a legal artificial person, it is created by law, hence it will also be destroyed by law. It is created by a legal process, एक लीगल प्रोसेस के थ्रू ये क्रिएट होता है, it is created by a legal process, it is created by a legal process and it is clothed with the rights of an individual. यानी कि सर सिंपल सा बात है, क्योंकि वो एक आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है तो उसके पास में सारे हक है, उसके पास सारे हक है। सर सारे हक कैसे कैसे हैं सर, जैसे कि उनको बैंक अकाउंट खोलने का है तो बैंक अकाउंट खोल सकता है, ठीक है, उसके खिलाफ कोई ना कंप्लेन भी कर सकता है, ये सब कुछ कर सकता है, ठीक है सर, मजे है सर, मजे। कॉमन सील, कॉमन सील, ठीक है। A LLP being an artificial person can act through its partners and the designated partners. LLP may have, may have, जैसे कंपनी में भी कंपलसरी नहीं है ना, वैसे एलएलपी में भी कंपलसरी नहीं है। It may have a common seal, it may have a common seal, it may have a common seal if it decides to have one, if it decides to have one, ठीक है, अगर उसको रखना है तो रख सकता है, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है, ठीक है, it is not mandatory for the LLP to have a common seal, ठीक है, चाहे जो डीपी जो है, डीपी डेजिग्नेटेड पार्टनर्स भी उसके बिहाफ में साइन कर सकता है।
ओके ओके ठीक है, समझ में आया ना आपको? अच्छा, कोई आप लिखा एलएलपी और प्राइवेट कंपनी में कौन सा बेटर है? रामू डिपेंड करता है, ठीक है, डिपेंड करता है कि आप क्या एक्टिविटीज कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पे आपका पार्टनरशिप होगा तो पार्टनरशिप में शेयर होता है, एलएलपी में you are considered as members, members की लायबिलिटी शेयर कैपिटल के हिसाब से होता है, तो वो अलग अलग आप क्या फॉर्म ऑफ बिजनेस कर रहे हो, यही आप, यही तो है ना। अरे मैं क्यों बोला जल्दी जल्दी CA बनो, क्योंकि जैसे अगर मैं डिटेल लेवल पे आपसे बात कर सकूँ तो आपके पास अगर क्लाइंट यही सवाल लेकर आएगा तो you will be in a position to answer. समझ में आया? जैसे अभी आप पूरा LLP Act में सब में पढ़ोगे, आपने कंपनीज एक्ट पढ़ा, now you can suggest your client कि कैसे करने का। एलएलपी शादी नहीं कर पाएगा बेचारा बोलता है, कुछ भी बोलता है, क्यों नहीं कर सके, उसका हो गया विवाह ऑलरेडी एलएलपी का, ठीक है। कंपनी और पार्टनरशिप के बीच में विवाह हो गया उनका, ठीक है। आइए, limited liability क्या है सर पता ही है कि उसकी लायबिलिटी क्या है, लिमिटेड है, ठीक है। तो जो पार्टनर है ना, पार्टनर बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा है, पूछ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाले सुनिए। पार्टनर जो है, पार्टनर वो किसके एजेंट्स है, एलएलपी के या बाकी पार्टनर्स के? पार्टनर जो है ना, पार्टनर वो किसके एजेंट्स है, एलएलपी के या बाकी पार्टनर्स के? The answer is what, the answer is what? Yes sir, very good, they are the agents of the LLP, ठीक है। Tomorrow Shivansh at 5 PM, tomorrow at 5 PM will do LLP also, ठीक है। किसका है? एलएलपी का है, पार्टनर्स का नहीं है सर। क्यों सर? क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी है रे, ठीक है। समझ में आया क्या? पार्टनर्स का एजेंट नहीं है वो लोग। Yes sir. Management of the business कौन करता है सर? ठीक है, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स। कुछ स्पेसिफिक लोगों को चूज किया गया है जिसको हम लोग प्यार से एज डेजिग्नेटेड पार्टनर्स बोलते हैं, for anybody who has just joined in, ठीक है। जैसे मेंबर्स, जैसे कंपनी के केस में there are board of directors, वैसे ही एलएलपी का केस में we have what, designated partners. They are responsible for the legal compliance, they are responsible, they are responsible for legal compliance, ठीक है। थोड़ा बहुत ईशा करके फिर अपन एंड करेंगे आज क्लास को, ठीक है ना। थोड़ा कर लेते हैं, मेरा, मेरा, मेरा तो हम टाइम देखता ही नहीं, टू बी वेरी फ्रैंक, ठीक है। टाइम देखता ही नहीं, किसी को बोर लग रहा है क्या? मतलब मेरे को तो पता नहीं चल रहा टाइम हुआ भी कितना अभी तक, to be very frank, I am not joking, I don't even know what is the time. मतलब जब ऐसा लगता है ना कि यार हो गया अब तो, और अब तो आप बोर हो जाओगे, तब मैं छोड़ देता हूँ। Let me check one second. Oh, you studied till 1 hour 30 minutes. और समय मुझे लगता नहीं किसी के अंदर भी थकावट आ रहा है, ठीक है। आइए, maximum and minimum number of, maximum and minimum number of partners कितना हो सकते हैं sir? Every, every LLP should have at least है, एट लास्ट नहीं है, एट लीस्ट है, एट लास्ट हो गया, 2 partners and shall have at least 2 individuals. देखिएगा, सुनिएगा, डेजिग्नेटेड पार्टनर, सुनिएगा मेरा बात को, बात, बात सुनिएगा तुम, ठीक है।
डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो है, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो है वो कभी भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हो सकता, ये मैंने आपको कहा था, क्योंकि वो एलएलपी का डे टू डे अफेयर्स को, डे टू डे अफेयर्स को समझ रहे हैं ना, अफेयर्स को मैनेज करता है, कंप्लायंसेस को मैनेज करता है। इसीलिए दो पार्टनर्स तो एटलीस्ट होना ही चाहिए, and there should be at least two individuals as designated partners. हम लोग के ऊपर, हम लोग के पास पूरा का पूरा सेक्शन है, don't worry about it, but हम बता रहे थे आपको डीपीज जो है ना, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जितने होते हैं, they handle the day to day business of the LLP. Plus number two, जितने भी कंप्लायंस रिलेटेड चीजें होती है ना, वो सारे मैनेज करते हैं। दे मैनेज द अफेयर्स, जितने भी एलएलपी के अंदर जितने भी अफेयर्स होंगे ना, अफेयर्स समझ रहे हैं ना, अफेयर्स, वो सबको कौन मैनेज करेगा? डीपी मैनेज करेगा, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स मैनेज करेगा, ठीक है। Of whom at least one shall be a resident of India, ठीक है। सुनो सुनो सुनो, यहाँ दिया हुआ तो बता देता हूँ आपको, सुनो सुनो, एलएलपी में, एलएलपी में at least there should be how many members? Two members. There should be at least how many members? नहीं, गलत बोला, there should be at least two partners. LLP में there should be at least what? There should be at least how many partners? There should be at least two partners. LLP में there should be at least two partners, जिसमें से at least there should be two individuals who will be as designated partners. There will be two individuals for as what? Designated partners. There will be two individuals as designated partners. ये individuals हो सकता है, सुनो ध्यान दो, ध्यान दो, ठीक है, एटलीस्ट कितना? टू पार्टनर्स, ठीक है। उसमें से, उसमें से जितना भी पार्टनर्स है, जितना भी पार्टनर्स है, ठीक है, दो होना चाहिए जो कि डेजिग्नेटेड पार्टनर्स हो, डीपी, दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होना पड़ेगा जो कि एलएलपी का जितना भी अफेयर्स है उसको ध्यान रखना है, ठीक है, जितना भी कंप्लायंस है उसको हैंडल करते हैं। Okay, yes sir, okay, solid है बिल्कुल यहाँ तक। ओके, नाउ ये जो डीपी है ना, ठीक है, ये जो डीपीज है ये हमेशा क्या होगा आपका, द डीपीज, देखो पार्टनर्स जो है, पार्टनर्स, पार्टनर्स कैन बी इंडिविजुअल और बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है, it can be body corporate, ठीक है, they can be individuals और body corporates, but DPs only individuals, ठीक है, ओनली इंडिविजुअल्स। अब डीपी में ना, डीपी में भी एटलीस्ट एक जन, at least one should be a citizen of India, should be a citizen of India. DP individual होगा और उसमें से एक, दो था ना मिनिमम रिक्वायरमेंट, उसमें से भी एक तो एटलीस्ट जो है सिटीजन ऑफ इंडिया होना पड़ेगा। आई थिंक कशिश आपको हल्का सा अभी डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो है वो क्लियर हो गया होगा। मैक्सिमम लिमिट एज सच कुछ दिया हुआ नहीं है in the LLP act, but obviously will follow the other act for the same, ठीक है। जनरली 50 लोगों से ऊपर अगर होता है ना, जनरली 50 लोगों से अगर ऊपर होता है तो they can think of opening up a private limited company also, ठीक है, वैसा माइंडसेट है।
ठीक है, पर ऐसे कोई maximum limit in the LLP act दिया हुआ नहीं है। जी सर, क्लियर है बिल्कुल, मजा आ गया सर। ठीक है, समझ में आ गया आपको बढ़िया से? Is it fine? Designated partners कशिश को क्लियर हुआ या नहीं हुआ? ठीक है, तो अभी टेंशन ही खत्म। एलएलपी में यस सर पार्टनर्स जो है वो इंडिविजुअल भी हो सकते हैं, बॉडी कॉर्पोरेट हो सकता है, मतलब कि Microsoft INC can also be a partner in the LLP, but उसमें जितना भी आपके पास पार्टनर्स है मुझे टेंशन नहीं है, but at least there should be how much, 2 DPs होना चाहिए डेजिग्नेटेड पार्टनर्स। और डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो है वो हमेशा क्या रहेगा आपका, इंडिविजुअल्स ही रहेगा, एंड उनमें से भी एक जो है they should be a resident of India, they should be a resident of India. मैंने सिटीजन लिखा ना, एक गलती कर रहे, सिटीजन होने होगा, रेसिडेंट लिखो, रेसिडेंट, ठीक है, गलती हो गया मेरे से सर, कोई बात नहीं, फटाफट बहुत कुछ पॉइंट बताया ना तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पे सिटीजन लिख दिया, sorry, they should be a resident of India, कोई बताया भी नहीं यार मेरे को, ठीक है, resident of India. Sir resident और सिटीजन में डिफरेंस पता है क्या किसी को? What is the difference between resident and citizen? ठीक है, रेसिडेंट एंड सिटीजन का मतलब क्या है सर? सिटीजन वो होता है जिनका जन्म, जिनका या तो इधर, इधर बॉन्ड, इधर बॉन्ड, ठीक है, इधर born in India, sorry for the disturbance, इधर बॉर्न इन इंडिया, या फिर कोई लीगल कंप्लायंस आ गया, ठीक है, लीगल कंप्लायंस आ गया। रेसिडेंट वो होता है जो इंडिया में रहा है, जो इंडिया में रहा है फॉर मोर देन 182 डेज, ठीक है। अब ये अलग अलग है, हाँ ये अलग अलग है। जो रेसिडेंट का डेफिनेशन आपके बुक में एलएलपी में दिया हुआ है वो मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है, समझ में आ गया। जिनका जन्म इंडिया में हुआ है, ठीक है, या फिर कोई लीगल कंप्लायंस पूरा किया है, तो वो क्या बन गए, वहां के सिटीजन बन गए। क्या बन गए, वहां के सिटीजन बन गए, ठीक है ना। एग्जाम्पल सुंदर पिचाई, सुंदर पिचाई का जन्म कहाँ हुआ है? सुंदर पिचाई का जन्म कहाँ पे हुआ है? सुंदर पिचाई का जन्म कहाँ हुआ है? इंडिया में, बट रहता कहाँ पे है अभी वो? सॉरी, रहते कहाँ पे है वो अभी? कहाँ रहते हैं, कहाँ रहते हैं मुझे बताइए, कहाँ रहते हैं? यूएस में माइक्रोसॉफ्ट में काम कर रहे हैं, राइट। तो उस केस में आप मुझे बताइए, उस केस में मुझे बताइए, वो रेसिडेंट तो नहीं है बट सिटीजन ऑफ इंडिया है, that is why he is known as a NRI, non resident Indian, non resident Indian, ठीक है, क्लियर सर? Yes sir. अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, ठीक है। बट अगर मैं यहीं रहता हूँ for the last not less than 182 days, ठीक है, I get it verified if it is required, मैं एक बार अमेंडमेंट भी चेक कर लूंगा इसमें, ठीक है। नॉट लेस देन, आपकी बुक में तो 182 डेज ही दिया हुआ है, नॉट लेस देन 182 डेज अगर मैं पिछला इमीडिएटली प्रीसीडिंग साल में, इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में if I am I am there for more than not less than 182 days, ठीक है, तो in that case I will be termed as a resident. यानी कि सर सुनो, अगर एक इंसान है मुखर्जी साहब, it is a person known as Mukherjee साहब, he had been there in Netherlands, ठीक है, he was born in Netherlands. Mukherjee Mukherjee साहब जो है, he is born in Netherlands, ठीक है, he is born in Netherlands, but वो इंडिया में एक सौ, एक सौ बीस है, ओके, एक सौ बीस is the amendment, okay, 120, I get it corrected, 120, इसमें 182 टाइम्स हो गया, ठीक है, इट इज 120, ठीक है, बोल रहे हैं 120 डेज जो है, 120 डेज, ठीक है, अमेंडमेंट में 120 डेज है, इसमें पुराना लिखा हुआ है 182 डेज लिखा हुआ है, ठीक है, 120 डेज, ठीक है। एक बार सुनो ना, पिछले साल में एक सौ बीस दिन अगर वो इंडिया में रहा है तो वो भले ही सिटीजन नहीं है, बट वो क्या बन जाएगा, इंडिया का रेसिडेंट बन जाएगा। समझ में आया आपको, क्लियर है जी सर, मक्खन है सर, ठीक है, इसलिए मैंने बोला आपको यहाँ पे करेक्ट करा दूंगा आपको, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है सर, मजे सर, मजे, यस सर, ठीक है। तो उसको एक डेजिग्नेटेड पार्टनर को इंडिविजुअल होना पड़ेगा, एक डेजिग्नेटेड पार्टनर को, एक डेजिग्नेटेड पार्टनर को इंडिविजुअल होना पड़ेगा, नंबर 2 रेसिडेंट ऑफ इंडिया होना पड़ेगा, यस सर। वो सिर्फ क्या करेगा, बिजनेस करेगा, किस चीज का, प्रॉफिट का। एलएलपी खाली फॉर्मुलेट किसके लिए होगा, to carry out a business in India, ठीक है। चैरिटेबल पर्पस के लिए एलएलपी हम ओपन नहीं करते हैं, ठीक है। मैंने आपको कहा ही था सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं for the affairs of the LLP. कुछ लोग सही से कर रहे हैं, नहीं कर रहे, उसके लिए किसको बोला गया है, आरओसी को। किसको बोला गया है, आरओसी को। आरओसी को बोला गया कि देखना ये हमारे कंट्रोल में रहे, कहीं गलत काम नहीं करते, ठीक है। ये एलएलपी और कॉम्प्रोमाइज सब कुछ जो है वो it is done as per the provisions of the LLP act 2008, ठीक है। ये अपन लोग आगे पढ़ेंगे, समझ में आएगा आपको। Conversion, yes sir, conversion possible है। Private limited company, firm, unlisted company would be allowed to be converted into an LLP, ठीक है। ई फाइलिंग कहाँ करते हो आप? ई फाइलिंग मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं कहाँ फाइलिंग करते हो? In W W W dot M C A dot G O V dot in. And foreign LLPs मैंने ऑलरेडी करा दिया आपको, सेक्शन 2 क्लॉज एम, ठीक है, 2 क्लॉज 1 क्लॉज एम क्या है, सब क्लॉज एम क्या है आपका, defines the foreign limited liability partnership is a limited liability partnership formed और incorporated outside India which has a place of business in India, ठीक है, समझ में आया? And foreign LLP can become a partner, foreign LLP can become a partner, yes foreign LLP can become a partner in an Indian LLP, क्योंकि इंडियन एलएलपी में इंडिविजुअल्स भी पार्टनर्स बन सकते हैं और बॉडी कॉर्पोरेट भी बन सकते हैं। तो yes, foreign LLPs are not LLPs registered और incorporated in India, but they are a part of the body corporate. Foreign LLPs are also what, body corporates, hence they can become the partner in a LLP firm. चलो मैं मुझे फटाफट बता दूं एक बार के लिए, कोई डाउट हो तो बताओ, चलो फटाफट रीड कर लो, फटाफट फटफट रीड कर लो एक बार के लिए।
फटाफट, I am giving you a minute, फटाफट रिवाइज करो, देखो एक बार फटाफट। समझ तो गए ये मुझे पता है सर। एक आ, क्या एक रेसिडेंट एलएलपी में ऐड हो सकता है? हाँ, क्या दिक्कत है, बिल्कुल। इंडिविजुअल तो अलाउड ही है, साथ में बॉडी कॉर्पोरेट भी अलाउड है, बिल्कुल अलाउड है, टेंशन की बात ही को नहीं। गुर, गुरसा की वो आगे आएगा, टेंशन नहीं है, इसलिए मैंने नहीं बताया अभी आपको। ई फाइलिंग डॉक्यूमेंट्स ऐसा होता है रितिका, आजकल हम लोग फिजिकल फॉर्म जाके फाइल नहीं करते, आजकल हम लोग फिजिकल फॉर्म जा, जाते नहीं है, हम लोग direct M C A dot G O V dot in में जाएंगे। जैसे आजकल हम लोग इनकम टैक्स पे कैसे फाइल करते हैं, हम लोग ऑनलाइन फाइल करते हैं, राइट। आप लोग income tax returns, GST returns कैसे फाइल करते हो, ऑनलाइन फाइलिंग करते हो। वैसे ही अपन लोग एलएलपी का भी रिगार्ड्स में जितने भी होते हैं उसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग direct M C A dot G O V dot in आएंगे, वहां पे सारे फॉर्म्स जो है वो फिलअप करके we can file the returns, ठीक है। That is what is known as e filing Ritika, ठीक है। भैया एलएलपी क्या आगे सीए इंटर में? यस, इसलिए तो इतना डिटेल्स में करा रहा हूँ। सीए इंटर में है, फाइनल में तो नहीं है, it is just in CA inter. मजे आ गए सर, मजे, सच बता रहा हूँ सर, मजे आ गए, झूठ नहीं बोल रहा, मजे आ गए, ठीक है सर, थैंक यू। अगर आपको मजे आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। डन, ओके सर। काहे का बाय सर, काहे का बाय, कहाँ जा रहे हो, थोड़ा सा पढ़ाना है मेरे को, ठीक है। ये सुनो, ये रीड करो तो एडवांटेजेस मैं सब रीड करो, advantages of LLP firm, LLP form of business जो है क्यों ओपन करना चाहिए, एडवांटेजेस, एडवांटेजेस क्यों चाहिए आपको। देखो नंबर वन क्या लिखा हुआ है, बस खत्म कराने वाला हूँ, फाइव मिनट्स दो मुझे, ठीक है, बस इतने टॉपिक कराऊंगा। इनकॉर्पोरेशन ऑफ एलएलपी कल होगा, ठीक है, मैंने बोला है ऑलरेडी। नहीं नहीं अनामिका, आपको एलएलपी का सेक्शन नंबर याद नहीं करना है, बाकी एक्ट्स का सेक्शन नंबर मैं याद करा देता हूँ। देखो मेरा नोट्स तो मैं दिखाता हूँ एक बार के लिए आपको, ठीक है। तो इसमें आपका जो है डिस्टिंक्शन ऑफ एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, जो पार्ट मैं आपको पहले करा रहा हूँ ना, पहले जो मैं आपको कराऊंगा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो नया सिलेबस आ गया है जून के लिए। एक सुनो, मैं बात सुनो, मैं बात सुनो, मैं बात सुनो प्लीज, एक बार बात सुनो।
एलएलपी जो है अपने आप में बहुत बल्कि एक्ट हो गया, तो they have decided, the new syllabus had decided कि कुछ पार्ट, बहुत बेसिक पार्ट जो है वो हम ca foundation में पढ़ाएँगे और बाकी डिटेल पार्ट जो है वो हम CA इंटरमीडिएट में पढ़ाएँगे। अनफॉर्चुनेटली आपके सिलेबस में, for the ca foundation syllabus, उन्होंने ये अमेंडमेंट नहीं किया है, ठीक है। हमने क्या किया स्मार्टली काम को, ठीक है, मैं बताऊँगा, मैं देखो मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ इसका और वापस आज ग्रुप में भेजता हूँ, ठीक है। सुनो, हमने बहुत स्मार्टली क्या किया, जो जो पार्ट आपका नया सिलेबस में ऑलरेडी है ना, जो पार्ट आपका ca foundation में ऑलरेडी है, मैंने उसको पहले रख दिया ताकि आप लोग अगर कुछ भी ना कर पाओ एलएलपी का तो एटलीस्ट ये करके पाओ। And if you are a CA intermediate student आगे जाके बाई चांस, तो आपके लिए तो ये ऐसे भी काम आने वाला बेस, ठीक है, समझ में आया, ठीक है। तो मैं लास्ट में बता दूँगा आपको। और मैं क्या करूँगा, सुनो, मैं आपके सारे के सारे एलएलपी के क्वेश्चंस जो है ना उसको भी करा दूँगा, ताकि एटलीस्ट मतलब नहीं करने से बेटर है कि आप मेरे साथ में एक बार एटलीस्ट कर लो, आपको बहुत कुछ चीज तो वैसे रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि मैं क्लास में कराता हूँ, आपको रिटर्न हो जाएगा, और साथ में आप जो है एग्जाम में भी दे सकोगे by looking into the different questions. तो इस तरीके से अगर 5 मार्क का बोनस क्वेश्चन आ गया एलएलपी का और आप लोग सक गए तो उनको थैंक यू जरूर बोल देना कि भैया मजा आ गया, ठीक है। आइए सुनो मेरी बातों को सुनो ध्यान से एकदम, ठीक है, सुनो एकदम केयरफुली, और एक होमवर्क दूँगा और उस होमवर्क को आपको रिवाइज करना है, ठीक है, आपको होमवर्क को पढ़ना है खाली, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। सुनो, पहले एडवांटेजेस पढ़ाऊँगा फिर होमवर्क बताऊँगा आपको, इसलिए कोई जाएगा नहीं, ठीक है। Hitesh, I have already taken the screenshot, I have sent to the group, ठीक है। एडवांटेजेस क्या क्या सुनिएगा। Number 1, is organised and operates on a basis of an agreement, मतलब प्रॉपर एक एग्रीमेंट बनता है उसके हिसाब से ऑपरेट करता है, तो थोड़ा सा ना LLP is more organised in comparison to partnership firms, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी भी है, without detailed imposing of the legal procedural requirements, यानी कि प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स को हटाते हुए फ्लेक्सिबल, मतलब कि ये ऑर्गेनाइज्ड भी है साथ में फ्लेक्सिबल भी है। It is easy to form, it is not that difficult like to open up a company. All partners enjoy limited liability, हर पार्टनर्स के पास में limited liability होता है। फ्लेक्सिबल कैपिटल स्ट्रक्चर है एंड रिजॉल्व करना भी इजी है, रिजॉल्व करना भी क्या है, इजी है। ये है आपका एडवांटेजेस, ये है आपका एडवांटेजेस ऑफ अ एलएलपी। मेरा बात समझो, ठीक है। मैंने आपको आज फीचर्स करवा दिया एलएलपी का, मैंने आपको बेसिक, uh, कंसेप्ट्स, इतना टाइम अब नेक्स्ट क्लास में इतना टाइम नहीं लगेगा because we have already developed the base, ठीक है। तो पहला बात तो आप इतना रिवाइज करोगे, दूसरा बात मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। मैं आपके साथ में नेक्स्ट क्लास में इनकॉर्पोरेशन ऑफ एलएलपी शुरू कर दूँगा। आपको मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ, आपको ये पढ़ना है। फोटो चाहिए तो फोटो ले लो, नहीं तो आपको बुक में भी अवेलेबल होगा। <laughs> बाप रे, पिटिशन ग्रुप करोगे, अरे they are making me form a group, ठीक है। तो I am not aware so how it has to be done, इसलिए मैं बता रहा हूँ। होमवर्क सुनो, डिफरेंस पढ़ोगे। आपको मैंने एलएलपी समझा दिया, मैंने आपको बेसिक ऑफ एलएलपी समझा दिया, बराबर। मैंने आपको बेसिक्स ऑफ एलएलपी समझा दिया कि एलएलपी क्या होता है, ठीक है। पार्टनरशिप फर्म आपको पता है, ठीक है। And you know the difference between LLP and limited liability partnership. ये गलती से लिमिट, ये एल, ये आपका कंपनी होगा, ठीक है ना, ये कंपनी है।
ठीक है, ये कंपनी है, बराबर। तो ये दोनों का आपको एटलीस्ट एक बार रीडिंग करके आना है प्लीज, ठीक है। मैं इतना ही आपको होमवर्क दे रहा हूँ बस आज के लिए। बाकी आप मेरे साथ में बाकी जो आप पढ़ाई कर रहे हो करते रहो। मेरे साथ में अगर सोगा पढ़े तो सोगा पढ़ते रहो, रात को 9 बजे आ जाएगा सोगा पढ़ने के लिए इन द Unacademy ऐप, ठीक है। बट, बट आप ये प्लीज अगर रीड करके आओगे तो आपका मेरे साथ में एलएलपी खत्म हो जाएगा, ठीक है। डन डन, यस सर। हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में, हम लोग इनकॉर्पोरेशन करेंगे और प्रोसेस को समझेंगे, फिर ये फटाफट डिफरेंसेस अगर आप पढ़ के आओगे तो डिफरेंस को फटाफट वर्बली खत्म कर देंगे। Then will start off section wise. देखो अब इसके बाद सेक्शन वाइज दिया हुआ है, देखो आपको, आपको सेक्शन वाइज याद नहीं करना है, पर आपको सेक्शन वाइज प्रॉपरली सब कुछ बना हुआ है देखो यहाँ पे, ठीक है। यस अनामिका, सोगा जो है Special Classes पे चल रहा है अपना, Special Classes में चल रहा है सोगा आपका, ठीक है। 9 बजे है आज, आप जाके प्लीज मुझे फॉलो कर लीजिएगा, आप जाके मुझे प्लीज फॉलो कर लीजिएगा। एंड अरे क्या बोलता सुनो ना, सुनो ना मेरा बात को, 5-10 मिनट रुकोगे क्या? डिफरेंस करवा दूं सबका? बताओ मुझे, 5-10 मिनट वेट करोगे? डिफरेंस करवा देता हूँ, बोलो, आप लोग बोलोगे तो करवा दूंगा। क्या मुझे मन ही नहीं है यार, मेरे को होमवर्क में थोड़ा सा डर लगता है। बताओ करा दूं? चलो ठीक है करा देता हूँ यार, रिस्क नहीं लूंगा मैं, रिस्क नहीं लूंगा आपके साथ, बहुत प्यार है यार आप लोग से मेरे को, रिस्क नहीं लूंगा मैं। आओ इनकॉर्पोरेशन कल करेंगे, डिफरेंस करा देते हैं। क्यों कर लो यार, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस करा देता हूँ, वर्बली ऊपर ऊपर से करा देता हूँ खाली, ठीक है, वो भी करा देता हूँ, करा देता हूँ, करा देता हूँ, खाली बता देता हूँ हल्का हल्का, बाकी आप पढ़ लीजिएगा एक बार बस, या मन नहीं मानेगा यार मेरा, ठीक है। थोड़ा सा 5-10 minute, 10 minutes maximum, 5 to 10 minutes maximum, ठीक है। Thank you. सुनो, अरे करवा देता हूँ यार आप, हाँ मुझे पता है आप पढ़ के आओगे, पर एक बार करवा देता हूँ यार प्लीज, ठीक है। सुनो, एलएलपी और पार्टनरशिप फर्म में डिफरेंस क्या है? पहले तो रेगुलेटिंग एक्ट, इसमें कौन होता है? इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, ठीक है, ओके सॉरी। एलएलपी में कौन है? The limited liability partnership act 2008, क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। और पार्टनरशिप फर्म में क्या है? The Indian partnership act 1932, ठीक है। एलएलपी में गाइडिंग एक्ट कौन सा है? सारा डिफरेंसेस याद नहीं करना है। फॉर फाउंडेशन बच्चा 5 मार्क का सवाल पूछता है आपको, 5 मार्क का, तो 5 से 6 पॉइंट याद कर लो, काफी है, ज्यादा याद नहीं करने का, ठीक है। यस सर। रेगुलेटिंग एक्ट कौन है? The limited liability partnership 2008, इसमें कौन सा था? Indian partnership act 1932। Body corporate, it is a body corporate. Partnership firm is naturally not a body corporate, ठीक है। Separate legal entity, yes it is a separate legal entity. यहाँ पे ग्रुप ऑफ पर्सन होता है जिसका कोई separate legal entity, separate legal entity नहीं होता है। एलएलपी में सेपरेट लीगल एंटिटी होता है।
जी सर, क्रिएशन आप मुझे बताइए कैसे क्रिएट होता है? लीगल प्रोसेस से क्रिएट होता है। LLP is created out of the legal process, ठीक है, and it has to be registered under the LLP Act 2008। But partnership में क्या कोई जरूरी है क्या आप रजिस्ट्रेशन करवाओ? नहीं, it is created out of an agreement. यार अपन दो दोस्त लोग मिले, मैं, हितेश, रामू, काव्या मिले, एंड वी थॉट कि चलो यार एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, पार्टनरशिप शुरू करते हैं, तो वहीं से भी पार्टनरशिप शुरू हो जाता है। It is not guided और it is not to be incorporated under the specific act. Ji sir, रजिस्ट्रेशन कराना मैंडेटरी है when it comes to LLP. It is voluntary, that means it is not voluntary, it is not mandatory for the partnership firm. नाम वेरी इंपॉर्टेंट, सुनो मेरा बात को। जो भी एलएलपी फर्म होता है, जैसे example SS Shashank Saboo, SS, जैसे अगर मैं लिखा if SS is an LLP, तो पीछे मैं या तो limited liability पार्टनरशिप या तो एलएलपी लिखूंगा, ठीक है, एसएस एलएलपी, ठीक है, एसएस एलएलपी, ठीक है। I will use LLP as a suffix, but partnership firm में ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। परपेचुअल सक्सेशन, सर पार्टनर्स आए पार्टनर्स जाए, बट एलएलपी चलती रहेगी। डेथ इंसैनिटी से पार्टनरशिप के, अ, एलएलपी के एग्जिस्टेंस में फर्क नहीं पड़ेगा, but death insanity of the partner से, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म में इफेक्ट जरूर पड़ता है। आपने तो पढ़ा ही होगा किसी एक पार्टनर का डेथ से भी technically you can dissolve the partnership firm, वो तो बाकी पार्टनर्स अगर चाहे तो देन यू कैन कंटिन्यू। अगर सारे पार्टनर्स का डेथ हो गया तो partnership firm will also come into an end. Liability क्या है? लायबिलिटी आप मुझे बताइए, एलएलपी का केस में, एलएलपी का केस में लायबिलिटी क्या है? It is limited, of course it is what? Limited, it is what? Limited. इसके केस में क्या है? It is what? Unlimited. Mutual agency LLP में होता है क्या? आप ही बताओ। अरे पीछू रे, जैसे रितिका सिंह, सिंह क्या है? आ, सरनेम सर, सरनेम, अरे वही सफिक्स है रे, समझ में आया आपको? हाँ हाँ बस खत्म। म्यूचुअल एजेंसी होता है क्या एलएलपी में? नहीं होता है। पार्टनरशिप फर्म में होता है। डेजिग्नेटेड पार्टनर्स बोलकर कोई कॉन्सेप्ट है क्या एलएलपी, अ, एलएलपी में? यस सर, एटलीस्ट दो होना चाहिए डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, ठीक है, जिसमें से एक कहाँ का होना चाहिए? हमारा भारत महान। One should be from the resident of India, he should be resident of India. Okay sir. और यहाँ पे कोई भी ऐसा डीपी बोल के कॉन्सेप्ट नहीं है सर, ठीक है। Common seal may have a common seal, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कॉमन सील का। लीगल कंप्लायंस कौन पूरा करता है? ओनली द डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, ठीक है, यहाँ पे सारे पार्टनर्स को करना पड़ता है। Annual filing of returns LLP को फाइल करना पड़ता है, पार्टनरशिप फर्म को जरूरी नहीं है। फॉरेन पार्टनरशिप, फॉरेन नेशनल जो है, foreign LLPs can become the partner of the LLP, but foreign nationals can not become the partner of a partnership firm.
माइनर पार्टनर नहीं हो सकता है for the LLP, minor can be a partner in the partnership obviously for the benefits. Ji sir, clear, बिल्कुल मक्खन है सर। एक बार रीडिंग ऑफ कोर्स करना पड़ेगा आपको, ठीक है, एक बार रीडिंग कर लीजिएगा तो क्या होता है दिमाग में सेट हो जाएगा। And you don't have to remember all the differences, any 5 और 6 विल डू, ठीक है, एनी 5 6 डिफरेंसेस प्लीज, कि एग्जाम में अगर आ गया तो 5 6 डिफरेंसेस आपको आता है। और इसमें तो कितना सारा था भाई, अराउंड 15 डिफरेंसेस है, तो 5 से क्या 10 ही याद हो जाएगा आपको। मैं 10 बता दूं, कॉमन सील जरूरी नहीं है, ठीक है, limited liability वाला पार्ट, म्यूचुअल एजेंसी वाला पॉइंट, फिर गाइडिंग एक्ट वाला पॉइंट, फिर फॉरेन एलएलपी वाला पॉइंट, फॉरेन मतलब फॉरेन पार्टनरशिप वाला पॉइंट, फिर और क्या था, परपेचुअल सक्सेशन वाला पॉइंट, परपेचुअल सक्सेशन वाला पॉइंट, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स वाला पॉइंट, ठीक है, तो सब 10 पॉइंट तो ऐसे ही याद हो जाएगा आपको। सर साथ में बोलो ना भाई 10 पॉइंट्स आज बंद करके बताओ ना के लिए। एक तो regulatory authority, body corporate, separate identity, perpetual succession, creation, फिर फॉरेन फॉरेन पार्टनरशिप, फिर क्या था और क्या था और क्या था भूल गया, लाइबिलिटी तो बता दिया मैंने, mutual agency, designated partners, legal compliances, याद हो गया सर। अब यही आएगा, आइए आइए, कहीं जा क्यों रहे थे। और एलएलपी और कंपनी में डिफरेंस थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट आपको निकालना पड़ेगा। देखो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है मुझे, ठीक है, instead of partnership firm and LLP का difference, I think this is a more difficult question because थोड़ा सिमिलरिटी ज्यादा है एलएलपी और कंपनीज एक्ट में। यस सर, इसका रेगुलेटिंग अथॉरिटी देखो, सुनो सुनो, अगर कोई बच्चा समझदार है, अगर मेरे तरह कोई समझदार बच्चा है और उसको याद नहीं करना है पूरा पूरा, take out common points, simple, take out common points. दोनों में, दोनों के डिफरेंस में कॉमन पॉइंट क्या है, रेगुलेटिंग एक्ट। तो ये तो अपने दिमाग में सेट कर ही लो, समझ में आया ना। स्मार्ट बनो भाई, मेहनत तो करना ही है बट स्मार्टली मेहनत करना है आपको। वहां पे रेगुलेटिंग एक्ट था, यहाँ पे रेगुलेटिंग एक्ट है, यूज करने का। रेगुलेटिंग एक्ट क्या है, द LLP Act 2008, यहाँ पे क्या है, द कंपनीज एक्ट 2013, ठीक है। मेंबर्स एंड पार्टनर्स, एलएलपी के लोगों को क्या बोला जाता है, पार्टनर्स। कंपनी के लोगों को क्या बोला जाता है, members. Yes sir. Internal governance कौन करता है यहाँ पे, ठीक है, मैंने डेजिग्नेटेड पार्टनर्स करते हैं यहाँ पे इंटरनल गवर्नेंस वगैरह, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, it is regulated by the statute, ठीक है, इतना जरूरी नहीं, छोड़ दो उसको, 3 नंबर नहीं करने का, ठीक है, याद नहीं रहेगा एग्जाम में, देखो स्पेसिफिकली बता रहा हूँ नाम, ठीक है। जब भी एलएलपी होता है उसके पीछे नाम में क्या लिखा है, इसमें सफिक्स वाला पॉइंट कॉमन पॉइंट हो गया ना, ये कॉमन पॉइंट हो गया, ये याद रखना है, ये कॉमन पॉइंट, ये कॉमन पॉइंट, ठीक है। नाम में क्या है, पीछे एलएलपी लगाना पड़ता है, सफिक्स में क्या लगाना पड़ता है, एलएलपी, कॉमन पॉइंट है। स्मार्टली पढ़ो, स्मार्टली, ठीक है, स्मार्टली पढ़ो, ठीक है। सफिक्स में इधर में क्या ऐड करना पड़ता है, पीछू में लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड, और सेक्शन 8 कंपनी हुआ तो कुछ भी लगाने दरकार नहीं है, limited, private limited in the suffix. Sir देखो 3 पॉइंट तो मस्त क्लियर हो गया आपका यहाँ पे। Yes sir. Number of partners and members, दो दो मेंबर्स से मैक्सिमम कोई लिमिट दिया हुआ नहीं है, यहाँ पे लिमिट आपको पता है कहाँ दिया हुआ, लिमिट का सेक्शन नंबर क्या था, Section 3। All the rock stars of my Companies Act people, you know the minimum and the maximum number of subscribers किसमें दिया हुआ था? सेक्शन नंबर मिनिमम दिया हुआ था सेक्शन नंबर 3, मैक्सिमम तो आपको आता ही है। लायबिलिटी ऑफ द पार्टनर्स क्या है आपका? लिमिटेड है, ठीक है, ये वाला भी ठीक है, देख लेना। उसके बाद minimum number DP, minimum number directors, designated partners कितना होना चाहिए? 2। प्राइवेट कंपनी के केस में there should be 2 directors, पब्लिक कंपनी के केस में दिए। तो देखो पॉइंट नंबर 8 को रखो हाथ में, 5 को रखो अपने हाथ में, ठीक है। सारा याद करना पॉसिबल नहीं है, डन, खत्म। तो कितना हुआ? 1 2 3 4 5 6, मैंने 6 याद करा दिया आप लोगों को, 6 करा दिया आपको याद है यहाँ पे, ठीक है। 6 में से आपको एनी 5 लिख लीजिएगा आप, ठीक है, एनी 5 बनेगा। सफिक्स मतलब पीछू लगाना, जैसे Kavya Mehta, Mehta becomes the suffix, ठीक है। तो I think this is more important, LLP and company का डिफरेंस इज मोर इंपॉर्टेंट। मैंने आपको कंपनी एंड एलएलपी का डिफरेंस भी करवा दिया और कंपनी एंड पार्टनरशिप का करा दिया। सर एकदम डूब के डिटेल में नहीं करवाए हैं क्योंकि आपको सारे के फीचर्स प्रॉपर्ली करवा दिए थे अच्छे से, तो ये मत बोलेगा भैया उड़ा दिया लास्ट में, ऐसा नहीं किया हमने, ठीक है। यू सिलेक्ट योर अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, यहाँ पे 5 से 7 डिफरेंसेस यहाँ से गिन लो और कोशिश ऐसा करो कि कॉमन रखो। सर नेम ये कॉमन हो गया, उसमें भी नेम है, ठीक है। वहां पे वो डीपी के बारे में पॉइंट है, यहाँ पे डीपी, वहां पे डायरेक्टर्स, वो वाला पॉइंट कॉमन हो गया। लाइबिलिटी वाला पॉइंट तो कॉमन है, ठीक है। उसके बाद में फॉरेन पार्टनरशिप वाला पॉइंट है एक तो, और क्या था, नंबर ऑफ पार्टनर्स वाला पॉइंट, हाँ ये डीपी वाला पॉइंट हो गया, नेम वाला पॉइंट कॉमन हो गया, रेगुलेटिंग एक्ट वाला पॉइंट कॉमन हो गया आपका, और मेंबर्स वाला पॉइंट कॉमन हो गया। तो यार आप कॉमन पॉइंट्स, या कॉमन पॉइंट्स। सर मैंने अब तक कंपनी एंड पार्टनरशिप आप नहीं किया है, एलएलपी करूं? बिल्कुल नमन, आप मेरा सबसे पहले तो काम करो, एलएलपी जो रेगुलर मेरे साथ में चल रहा है वैसे करो मेरे साथ में नमन, ठीक है। उसके बाद में कंपनीज एक्ट का अगर आपने क्या मुझे बताइए, कंपनीज एक्ट आपने अभी तक एक बार भी किया या नहीं किया, मुझे इतना बताओ खाली। Yes, section three, section 3 of the Companies Act tells about the minimum subscribers of the memorandum, ठीक है। प्राइवेट में 2, पब्लिक में 7, वो वाला पॉइंट। चाय पीने का तो मन बहुत है। हाँ हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अनिकेत, टेंशन मत करो, टेंशन ही मत करो भाई। ओके नमन सुनो, मेरा बात सुनो, मैं आपको क्या एडवाइस कर सकता हूँ। मेरा पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है कंपनीज एक्ट का, ठीक है, मेरा पूरा का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है। कैसा कैसा लोग है, मतलब तो रोस्टिंग करता हूँ मैं, बोलता हूँ, बताओ ऐसा लगता है तुमको मैं रोस्टिंग कर सकता हूँ आपका? पॉसिबल है क्या? नहीं, पॉसिबल नहीं है, ऐसा गलत लगता है, मजा आता है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा चलता है। अब मेरा बात सुनो, PCR is not my cup of tea actually, sorry. सुनो मैं बात बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ किसको बता रहा था मैं, I forgot, sorry, I missed out the question. Naman, yes Naman, आप एक काम करो यार, तो मेरे लेक्चर्स देख लो, मैंने 10 लेक्चर या 9 लेक्चर में मोटा मोटी आप कंप्लीटेड एवरीथिंग।
Uh, that includes, uh, that includes, uh, basics. मतलब खाली क्या है रेगुलर lecture और फास्ट ट्रैक में ये डिफरेंस है कि फास्ट ट्रैक में go more with examples, I keep on writing also. Fast track में वो लिखना वाला पॉसिबल नहीं हो रहा था, ठीक है। और, uh, उसके अलावा कंप्लीटेड एवरीथिंग, मैंने याद भी करवाया क्लास में आपको, क्वेश्चन आंसर्स भी करवाया है, ठीक है। अगर वो करना है तो वो कर लो, ये तो वन शॉट है, वन शॉट भी देख सकते हो आप, एंड क्वेश्चंस कर लो। तो whatever you are comfortable with, आपके पास सारा ऑप्शन है। मेरा ही प्लेलिस्ट आपका बना हुआ है, आप उसमें जाके बिंदास देखिए। बाकी LLP साथ में करिए। एंड सोगा जो है, सोगा आप लोग सभी के सभी Unacademy ऐप में आ जाओ। मैंने यूनिट नंबर 1 खत्म कर दिया है विद क्वेश्चंस लिखवाना, राइटिंग प्रैक्टिस, और आज अपना है यूनिट नंबर 2 का, यूनिट नंबर 2 का, ठीक है, राइटिंग प्रैक्टिस का क्वेश्चंस हम दोनों खत्म कर। और सोगा जो जिसको डरावना लगता था, जितने बच्चे यहाँ पे मेरे से सोगा कर रहे हैं, बता दो एक बार के लिए। राम राम जी साया ने, बाप रे रितु क्या लिखा, 6 से 7 वाइटिंग लिख लेंगे, पॉइंट, पॉइंट लिख देंगे, पॉइंट है ना, हाँ हाँ लिख लो लिख लो, 6 से 7 पॉइंट लिख लो। बाप रे वाइटिंग लगा मुझे। सर मिक्स, सब मिक्स हो जाएगा साथ में, कुछ नहीं होने वाला है, कुछ मिक्स नहीं होने वाला है। आपका ब्रेन बहुत स्मार्ट है, कुछ भी मिक्स नहीं होने वाला है। वाइटिंग पढ़ रहे बेइज्जती। बिल्कुल बिल्कुल अरविंद, मैंने करवाया है, आप देखिएगा, मैंने इंपॉर्टेंट सेक्शंस करवाया है, मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मार्क करवाया है, सब करवाया है सर। आप प्लेलिस्ट एक बार देखो तो सही, एक बार जब देख लोगे तो अपने आप ज्वाइन कर लोगे, ठीक है, कुछ मिक्स नहीं होगा। अरे हम लोग काफी अंडर एस्टिमेट करते हैं अपने माइंड को, और brain is very sharp, it's very very sharp, trust me, ठीक है, it's very sharp, it's just कि आपको ट्रस्ट करना है उस प्रोसेस में, that's it, getting it, it's very sharp, don't, don't understand. माथा जोरे कौन हँसी कर रहा है, किसका दम हुआ है इसको छेड़ने का? हम्म, सब लिखवाया है, सोगा भी लिखवाया है। आज सोगा करेंगे Q and A at unit number 2, ठीक है। Please follow me on the Unacademy app ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। एंड, uh, आपके भैया शशांक भी हमेशा है ही। Day 9 of the 75 hard challenge चल रहा है। हम लोग इस बार यही कोशिश कर रहे हैं कि सभी के सभी बच्चे जो हैं अब की बार दिसंबर को करें, क्या क्या करने का दिसंबर को पार करने का है, यस सर। और द, और आपका कोई भी फ्रेंड्स है who are about to give the June 2024 exams CA foundation का, CA इंटरमीडिएट के टाइम में तो आप मेरे से करोगे ही, मुझे पता ही है। अगर कोई आपका दोस्त है जो जून 25 दे रहा है तो देख an exciting offer going on, 25% का डिस्काउंट है using my code SABOO10, using my code SABOO10, ठीक है। You can learn from the best educators by the form of Sankalp और the Mahabali Batch, ठीक है। यस सर, मजे आ गए सर, क्लियर है बिल्कुल। यहाँ तक बहुत कुछ हमने पढ़ा आज नया। आई होप कि आपको lecture अच्छा लगा होगा। जेन्युइनली बताना कमेंट सेक्शन में कि अगर आपको lecture अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट में बताइएगा, और बस फेक का नहीं, लाइक करके जाइएगा वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो इट रियली हेल्प्स। तो मैं कमेंट लिखिएगा अगर आपको समझ में आया तो, ठीक है।
आई होप दैट कि जो बेसिक क्लास था ये आपके लिए बोरिंग नहीं हुआ होगा, ठीक है। और जितना हो सके मैंने याद कराने की कोशिश की है। Will do tomorrow incorporation also and the basic rights of the partners, इसे हम लोग कल वाले क्लास में करेंगे tomorrow at 5 PM we all meet. Thank you everybody, Radhe Radhe everyone, and I hope कि आप लोग बहुत अच्छा करें, ठीक है। एंड प्लीज दिसंबर में अच्छा एम करना, डरना नहीं, कभी भी डर लगा तो आपका शशांक भैया है, कोई भी प्रॉब्लम आया तो प्लीज मेरे को बताना, ठीक है। Bye bye everybody, take care, ठीक है। राधे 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 राधे। अरे बाकी उनके ऊपर छोड़ दो यार, जिनको भी आप मानते हो उनके ऊपर छोड़ दो। मैं lecture एंड करता हूँ, तब तक अगर किसी को भी कुछ भी क्वेरी है आज के टॉपिक में तो प्लीज आप लोग कर लीजिएगा। इन केस अगर किसी के पास नोट्स नहीं हो पाया तो आप लोग प्लीज lecture को पीछे देखकर वापस से आप लोग, अ, इसको कर लीजिएगा। Bye bye. अरविंद कल 5 बजे आ रहा हूँ मैं, 5 PM tomorrow, tomorrow at 5 PM। बाकी यू फॉलो मी। अरे और पढ़ाई है, अभी तो मना किया आपने, मैं क्या करता, मैं तो पढ़ा देता, मेरे को तो, मेरे को तो आपने 2 घंटा लॉ पढ़ा है, सोचो 2 घंटा, you have read 2 hours of law, amazing यार। 9 बजे स्पेशल क्लास में मिलेंगे, राइटिंग करना, writing. Bye bye everybody, take care.